उद्धरण चिन्ह। पहले ही बहुत बहुत शुक्रिया मेरे प्यारे अजीज रीडर्स, आप सबने मेरे इस नॉवेल को भी इतना प्यार दिया। आई होप ऐसे ही मेरे साथ और मेरे सारे नॉवेल्स के साथ जुड़े रहेंगे। और सबने मुझे कंग्रेचुलेशन कहा सौ चैप्टर कंप्लीट होने पर। ये नॉवेल पर्सनली मुझे खुद को भी बहुत पसंद है। मैं बहुत ही ज़्यादा एंजॉय करके लिखती हूँ और जानबूझकर आपके लिए सस्पेंस छोड़ती हूँ। आप सब अंदाज़ा लगाने की कोशिश करना कि इसके बाद क्या होने वाला है, और कमेंट भी करना। और आप लोगों की वजह से मुझे आइडिया भी मिलता है। अगर आप कमेंट करो सभी तो मुझे आइडिया भी मिल सकता है आगे क्या लिखना है जिससे ये स्टोरी और भी अच्छी हो। मेरे अजीज रीडर्स, ऐसे ही मेरे साथ जुड़े रहना। अभी तो मेघांश और राधिका को और भी ज़्यादा स्ट्रगल करना है। इतना आसान तो नहीं है उनका प्यार मुकम्मल होना, पर मुकम्मल जरूर होगा। सारी गलतफहमी की दीवार भी टूटेगी। वह दोनों एक दूसरे के प्यार में पागल भी होंगे। जो जो आप सब चाहते हो वह सब होगा, मैं प्रॉमिस करती हूँ। और आप सबके लिए ढेर सारा प्यार। रात का वक्त, मेघांश का कमरा। सारे बच्चे राधिका से चिपके हुए थे। राधिका अपने इतने सारे बच्चों को एक साथ संभाल नहीं पा रही थी, जिसे देखकर मेघांश अपने कमर में टॉवल लपेटते हुए उसके करीब आया और अपने बच्चों को देखा और एक एक करके सबको अपने हाथों उठा लिया। और जो बच्चा राधिका के साथ था उसे भी उठा लिया। वह जाना तो नहीं चाहता था, पर जबरदस्ती मेघांश उसे लेकर वॉशरूम चला गया। इधर राधिका काफी ज्यादा डर से कांप रही थी और मेघांश उन सबको अच्छे से नहलाने के बाद उन्हें लेकर कमरे में आ गया। उसने अपने बड़े वाले बेटे को भी जबरदस्ती नहला दिया था। वह काफी ज्यादा गुस्से में था, पर मेघांश जैसे अपने गुस्सा और इमोशंस को दिखाता नहीं था, वह भी नहीं दिखा रहा था। मेघांश समझ गया ये वाला उसकी कार्बन कॉपी है। न जाने ये सोचकर उसे काफी ज्यादा अच्छा लगा कि कोई तो उसके जैसा हुआ। पर सबसे बड़ी बात, पांचवा वाला किसका है? ये चारों तो उसके बच्चे थे, पर वह पांचवा। राधिका ने क्या किया था? राधिका ने कुछ तो किया था। अब वह बात वह चाहे तो पता लगवा सकता था, पर वह राधिका के मुंह से सुनना चाहता था, इसलिए वह पता करवा कर भी नहीं सुनता था। वह पहले राधिका के मुंह से सुनेगा, उसके बाद जाकर सच्ची बात सुनेगा। वह सारे बच्चों को बिस्तर पर बिठा देता है। सभी बच्चों ने अपनी कमर पर टॉवल लपेट कर रखे थे और राधिका अपने सारे बच्चों को देखकर उन्हें गले लगाने के लिए आती है कि मेघांश अपनी बाहों में उठा लेता है और कहता है, अभी आप गंदी हो, पहले नहा लीजिए, उसके बाद बच्चों को छूना। राधिका कुछ समझ नहीं पाती और मेघांश उसे लेकर वॉशरूम चला जाता है और एक नज़र बच्चों को देखकर दरवाज़ा पैरों से बंद कर देता है और सारे बच्चे उसे गुस्से से देखने लगते हैं। इधर मेघांश उसे वॉशरूम में लाने के बाद जल्दी से उसे बाथटब पर फेंक देता हूं और अपनी कमर से टॉवल हटाकर उसे देखता है। राधिका की आंखें बड़ी बड़ी हो जाती हैं और वह आंखें बंद करके गुस्से से कहती है, अंडरस्को, यह आप क्या कर रहे हो? मेघा उसके हाथ को अपने सिक्स पैक एब्स पर जबरदस्ती रखता है और कहता है, अंडरस्को, दिखा रहा हूँ कितना बेताब हूँ आपके लिए।
वह गुस्से के साथ एक गहरी सांस लेती और कहती है, अंडस्को, आप अभी भी बहुत ही ज़्यादा बदतमीज हो। ये सुनकर मेघांश बाथटब में बैठ जाता है और राधिका के पहने हुए कपड़े फाड़ देता है। उसे गले लगाकर उसे अपनी गोद में बिठा लेता है और कहता है, अंडस्को, हमें जानना है, पांचवा वाला बच्चा किसका है? उसे कहाँ से लाए हो? क्या किया है आपने? राधिका घबरा जाती है और कहती है, अंडस्को, हमें कुछ नहीं बताना। हमें जाने दीजिए, हमें आपके साथ नहीं रहना। ये सुनकर मेघांश उसके खूबसूरत बालों को उसके कंधे के पीछे से आगे करता है और उसकी पीठ को चूमते हुए कहता है, अंडस्को, पर आप भागी क्यों थी? क्या हमारा प्यार इतना कमज़ोर था? आप तो प्यार करती थी ना हमसे। फिर भी आपने हमें धोखा दिया और भाग गई, हमें और हमारे बच्चों को छोड़कर। एक बार के लिए बच्चों के बारे में भी आपने नहीं सोचा। ये सुनकर राधिका को याद आने लगता है कि उसने उस वक्त जो सुना था, वह क्या ही कर सकती थी। ज़िंदा रहती तो वह कुछ भी कर सकती थी, पर अगर वह मर जाती और अगर वह उस वक्त हरती तो सच में वह मर जाती। पर वह ये बात मेघांश को पता चलने नहीं देती कि उसे पता चल गया था। वह बहाना बनाते हुए कहती है, अंडस्को, हम इसलिए चले गए थे क्योंकि हमने आपको किसी लड़की के साथ देखा था। आप उसके साथ ही रहो। मेघांश को पता था कि राधिका को सच पता चल गया था, इसलिए तो वह भागी थी, क्योंकि वह मरना नहीं चाहती थी। पर वह ऐसा दिखाता है कि उसने राधिका की बात मान ली है और वह प्यार से उसके पेट को सहलाते हुए कहता है, अंडस्को, तो फिर यह बताए, पांचवा वाला बच्चा किसका है? राधिका थोड़ा डरते हुए उसे देखती और कहती है, अंडस्को, वह असल में जब हमारे बच्चे इस दुनिया में आ रहे थे, एक और औरत एडमिट हुई थी। उनका भी बच्चा होने वाला था, पर किसी कारण से वह नहीं रही दुनिया में। इसलिए हमने हमारे बड़े वाले बेटे को उठा लिया और उन्हें रख दिया। वैसे भी कोई नहीं था शायद दुनिया में उसका, इसलिए हमें लगा कुछ तो उसे प्यार मिलेगा नहीं। आपसे प्यार की उम्मीद रखना बेकार है। ये सुनकर मेघांश उसे डराते हुए कहता है, अंडस्को, हम उसे निकाल देंगे, क्योंकि वह हमारा बच्चा है ही नहीं। राधिका डर जाती है और कहती है, अंडस्को, नहीं नहीं, ऐसा मत करना। ये सुनकर मेघांश उसके होठों पर अपनी उंगली रखता है और कहता है, अंडस्को, हम ऐसा तभी नहीं करेंगे जब आप हमारी बात मानोगी। सारी बात जो भी हम कहें। राधिका आँसू पोंछते हुए कहती है, अंडस्को, अगर आपने धोखा नहीं दिया होता तो शायद ऐसा ही होता। हम खुशी से एक साथ रहते, पर आपने तो धोखा दिया हमें। हम क्या ही कर सकते हैं, पर फिलहाल के लिए हमें आपकी बात मानना सही लगती है। उसके बाद हम हमारे सारे बच्चों को लेकर भाग जाएँगे। पिछली बार एक को लेकर गए थे, अब सारे को लेकर जाएँगे।
ये सोचते हुए वह मेघांश को देखती है और मेघांश उसके चेहरे को अपनी तरफ करके उसके होठों को चूमता है। उसकी पीठ को पकड़ लेता है और उसे अपने करीब खींचकर उसमें समा जाता है। उसके मुंह से एक दर्दनाक आवाज चीख जाती है। उसके मुंह से चीख सुनकर मेघांश के दिल में सुकून मिलता है और वह उसकी पीठ को थपथपाते हुए कहता है, अंडस्को, हमें काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब आपको हमारी सारी बात माननी है, जो भी हम कहेंगे। राधिका दांत पीसकर कहती है, अंडस्को, हम मान तो रहे हैं ना, रोक तो नहीं रहे आपको। ये सुनकर मेघांश उसके बालों के साथ खेलते हुए कहता है, अंडस्को, हमें बस यही नहीं चाहिए, हमें और भी कुछ चाहिए, और ये तो हमें जब चाहिए तब आपको हमारी बात माननी पड़ेगी, चाहे आप तैयार हो या ना हो। अगर हम तैयार हो जाएं तो आपको मानना ही है। बोलते हुए उसने फिर से उसके होठों को चूमना शुरू कर दिया। काफी देर तक चूमने के बाद वह गहरी गहरी सांस लेते हुए उसे छोड़ देता है। राधिका ने यह उम्मीद नहीं की थी कि वह इतनी जल्दी छोड़ देगा, पर उसने छोड़ दिया था। उसे समझ नहीं आया कि ऐसा क्यों किया और उसके चेहरे का एक्सप्रेशन देखकर मेघांश खुद ही बताता है, अंडस्को, बच्चों के लिए हमने जल्दी छोड़ दिया, रात में हम नहीं छोड़ेंगे। ये बोलते हुए वह उठकर वॉशरूम से निकल जाता है और उसके बाद बाहर आकर देखता है कि चारों बच्चे झगड़ रहे हैं। बस उसका बड़ा वाला बेटा चुपचाप बैठा हुआ है, जैसे उसे किसी से कोई मतलब ही नहीं है। ये सब देखकर राधिका भी जल्दी जल्दी नहाकर बाहर आने के लिए दरवाज़ा खोलती है और उसे याद आता है कि अंदर तो कपड़े ही नहीं हैं। वह कुछ सोचकर दरवाज़ा बंद करके साइड वाले दराज को खोलकर देखती है तो उसमें काफ़ी सारे कपड़े थे, जो उसके ही कपड़े हैं। और तीन साल पहले भी यह यहाँ थे और अभी भी यहाँ पर हैं, यानी कि मेघांशी ने उसकी सारी चीज़ों को सही सलामत रखा था। ये सब देखकर राधिका खुद हैरान हो जाती है। उसे यकीन नहीं होता कि मेघांश ऐसा भी कर सकता है। उसने ये सब नहीं सोचा था कि मेघांश ऐसा कुछ करेगा। वह एक कुर्ती निकाल लेती है जो नीले रंग की है और उसमें गोल्डन रंग का मयूर डिजाइन किया हुआ है और वह काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। वह उसे पहन लेती है और अपने बालों को टॉवल से पोंछते हुए बाहर आती है। अपनी मम्मी को देखकर सारे बच्चे उठने ही वाले थे कि मेघांश अपनी ठंडी आंखों से उन सबको देखता है, तो वह सब बैठ जाते हैं। बड़ा वाला बिल्कुल भी मेघांश को नहीं देखता। वह भागते भागते राधिका के पास जाकर उसकी टांगों को गले लगा लेता है। राधिका उसे अपनी गोद में उठाकर उसकी पीठ को थपथपाती है और कहती है, अंडस्को, क्या आपको भूख लगी है? वह हाँ कहता है। ये सुनकर राधिका बिस्तर पर आ जाती है और अपने दुपट्टे को हटाकर साइड में रखती है। मेघांश को समझने में एक मिनट भी नहीं लगता और वह उसका दुपट्टा फिर से उसे देते हुए गुस्से से कहता है, अंडस्को, ऐसा नहीं कर सकती हो तुम।
मेघांश की बातें सुनकर राधिका हैरान हो जाती है और कहती है, अंडस्को, पर हम ऐसा क्यों नहीं कर सकते हैं? बच्चे को भूख लगी है, उसे दूध पीना है। मेघांश उसके मुंह पर हाथ रखता है और कहता है, अंडस्को, बच्चों के सामने ऐसी बात करना बंद करो, उसे रखो और अब मेरे साथ चलो। ये बोलकर वह उसके बच्चे को छीन लेता है और साइड में बिठा देता है। वह गुस्से से मेघांश को देखने लगता है। मेघांश उसके गाल पर हाथ रखकर कहता है, अंडस्को, अब तुम बड़े हो चुके हो, जिम्मेदार बनना सीखो। तुम सबसे बड़े वाले हो, तुम्हें ही जिम्मेदारी लेनी है। पहले बहुत जिम्मेदारी है तुम्हारे कंधों पर, अभी से ट्रेनिंग लेना शुरू कर दो। हर वक्त अपनी मम्मी के साथ चिपके मत रहो। ये बोलते हुए वह राधिका को लेकर बाहर आ जाता है और उसे दूसरे कमरे में ले जाकर उसे दीवार के साथ सटाकर उसके गाल पर हाथ रखकर दांत पीसकर कहता है, अंडस्को, अगर तुमने मेरे बच्चों को ब्रेस्ट मिल्क पिलाया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वह बस मेरा है, तुम सिर्फ मेरी हो। मतलब कि सारी चीज़ों पर बस मेरा ही हक है और उस पर भी। राधिका गुस्से से कहती है, अंडस्को, आप कितने ज़्यादा बदतमीज हो। कौन बाप अपने बच्चों के साथ ऐसा करता है? ये सुनकर मेघांश उसके बालों को पकड़ के कहता है, अंडस्को, हम करते हैं ऐसा क्योंकि हमें पसंद नहीं है कोई भी आपके करीब आए। अब हम इन सबको बोर्डिंग स्कूल भेज देंगे। ये सुनकर राधिका गुस्से से कहती, अंडस्को, हमें आपके साथ रहना ही नहीं है, हमें आपसे डिवोर्स चाहिए, हम हमारे बच्चों को लेकर चले जाएंगे। आपको दूसरी शादी करनी है, कुछ भी करना है आप करिए, हमारी तरफ से आप पूरी तरीके से आज़ाद हो। अगले ही पल राधिका नीचे पड़ी हुई थी और उसका हाथ उसकी गाल पर था। उसकी आंखों से आंसू निकल रहे थे। मेघांश धीरे धीरे अपनी बेल्ट उतारता है और बहुत ही अजीब तरीके से उसे देखता है। वह घुटनों के बल नीचे बैठकर उसके बालों को पकड़कर उसे अपने साइड करता है और उसके चेहरे के पास अपना चेहरा लाकर कहता है, अंडस्को, अगर आपने कभी हमसे दूर जाने की बात की तो उस दिन आपका तो नहीं, पर आपकी मम्मी, पापा और बहन का इस दुनिया में आखिरी दिन होने वाला है। हम झूठ नहीं कहते, हम कुछ भी कर सकते हैं, हमारे लिए यह कोई बड़ी बात नहीं है। राधिका उसकी बातें सुनकर डर से कांप जाती है। उसे यकीन नहीं होता कि मेघांश क्या कह रहा है। उसे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा भी आ रहा था और डर भी लग रहा था। वह डरते हुए दूर होती है, पर मेघांश नीचे झुककर उसके बालों को और भी ज़्यादा कसकर पकड़ता है और कहता है, अंडस्को, हम औरतों पर हाथ नहीं उठाते, पर आपने हमें मजबूर किया, पर आप पर उठा सकते हैं। अगर आपने हमारी बात नहीं मानी तो हम आपके साथ कुछ भी कर सकते हैं। वैसे भी हम आपसे बहुत बहुत ज़्यादा नाराज हैं, तो हमसे दूर जाने की कोशिश भी मत करना। अब राधिका खुद को रोक नहीं पाती। वह गुस्से से उसका कॉलर पकड़कर कहती है, अंडस्को, तो फिर आप हमें क्यों मारना चाहते थे? उस दिन अगर हम हमारे बच्चे को लेकर ना भागते तो अब तक हम इस दुनिया में होते ही नहीं। तब किसे कहते हैं ये सब बातें? तब हमारी आत्मा को बुलाते। ये बोलते हुए वह रोने लगती है। उसकी बातें सुनकर मेघांश उसके बालों को और भी कसकर पकड़ता है और कहता है, अंडस्को, जरूरत पड़ती तो हम ऐसा ही करते।
और हम सच में आपको मारने वाले थे। अच्छा हुआ आप भाग गईं। इतने सालों बाद हमें एहसास हुआ कि हम आपको नहीं मार सकते। हम कुछ और सजा दे सकते हैं आपको, जो कि हमने सोच लिया है। और वह सजा है आपके बच्चों से दूर करना। राधिका हैरान हो जाती है। अगले ही पल वह मेघांश के गाल पर एक थप्पड़ मारती है और दूर हटकर उसका कॉलर पकड़कर चिल्लाकर कहती है, अंडस्को, ऐसा सोचना भी मत। हमारे बच्चों को तुम दूर नहीं कर सकते। हमारे बच्चे सिर्फ हमारे हैं, कोई दूर नहीं कर सकता है हमारे बच्चों को हमसे, चाहे कुछ भी हो जाए। तुम खुद को क्या समझते हो मेघांश राजावत? हम हमारे बच्चों को अब हमारे साथ लेकर ही जाएंगे। अब हम नहीं सहेंगे। हमें पता चल गया है कि तुम कैसे आदमी हो। अब हम ये जानते हुए बिल्कुल भी तुम्हारे साथ नहीं रह सकते। हमें सब कुछ पता है तुम्हारे बारे में कि तुम बस हमें मारना चाहते हो। हमने कोई गलती किया ही नहीं, फिर भी सजा देना चाहते हो। उसकी ऐसी बातें सुनकर मेघांश अपनी लाल अंगारों जैसी आंखों से उसे देख रहा था। जब वह चुप होती है, अगले ही पल मेघांश उसके बालों को पकड़कर उसे दीवार के साथ सटा देता है और उसे उल्टा करके उसकी पीठ को बेदर्दी से चूमने लगता है। उसके कपड़ों के ऊपर से वह दबाव डाल रहा था। राधिका गुस्से से कहती है, अंडस्को, जो करना है कर लो, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। हम दर्द सह लेंगे, पर हम हमारे बच्चों को हमसे दूर नहीं जाने देंगे। तब की लड़ाई राधिका की थी, पर यह लड़ाई एक माँ की है और एक माँ किसी से हारती नहीं। ये बोलते हुए वह गहरी गहरी सांसें लेने लगती है और दर्द को सहने लगती है। उसे ऐसा करता देखकर मेघांश एक झटके में उसके कपड़े को फाड़ देता है और उसके सीने को पकड़कर जबरदस्ती बुरी तरीके से उसे चूमने लगता है। असल में मेघांश काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो गया था। उसे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा था और वह अपने गुस्से पर काबू करना चाहता था। उसे पता था कि राधिका के करीब आने से ही वह अपने गुस्से को कंट्रोल कर सकता है, वरना उसका गुस्सा इतना अधिक था कि वह अभी राधिका को मार सकता था बहुत ही बेदर्दी से। इसलिए वह ये सब कर रहा था। काफ़ी देर तक उसकी पीठ को चूमने के बाद वह उसे अपनी साइड मोड़ता है और उसके होठों को चूमने लगता है। काफ़ी देर तक उसके होठों को चूमने के बाद वह उसे गले लगाकर गहरी गहरी सांसें लेते हुए कहता है, अंडस्को, आप बहुत बुरी हो। क्या होने वाला है इसके बाद? क्या राधिका अपने बच्चों को लेकर यहाँ से निकल पाएगी? क्या कभी मेघांश ने राधिका से प्यार किया है? और क्या कभी मेघांश राधिका को सब सच्चाई बताएगा? और क्या कभी मेघांश और राधिका के सामने पूरी सच्चाई आएगी? जानने के लिए पढ़ते रहिए। राधिका अपने आंसू साफ करते हुए कमरे में आई। उसकी हालत सही नहीं थी, वह चल भी नहीं पा रही थी। उसे चलने में भी प्रॉब्लम हो रही थी, क्योंकि मेघांश काफ़ी ज़्यादा वाइल्ड हो चुका था। वह काफ़ी घंटे बाद उसे छोड़ पाया था। वह कमरे में आकर बिस्तर पर लेट गई और देखा कि उसके पांचों बच्चे सो चुके थे। वह एक गहरी सांस ली और अपने बच्चों को गले लगा लिया। प्यार से पांचों के सर को चूमा और ब्लैंकेट से अच्छे से ढक दिया। तभी वहां पर मेघांश आया और उसे अपनी बाहों में उठाकर कहा, अंडस्को, हम यहाँ पर नहीं, वहां पर सोएंगे।
ये बोलते हुए जबरदस्ती राधिका को लेकर अंदर वाले कमरे में चला गया। उसे बिस्तर पर सुला दिया और खुद उसे गले लगाकर ब्लैंकेट से ढक लिया। फिर से उसे छूने लगा। राधिका समझ गई कि वह फिर से चाहता है। वह डरते हुए कहती है, अंडरस्को, नहीं नहीं, प्लीज़। राधिका की बातें सुनकर वह राधिका के गाल पर हाथ रखता है और कहता है, अंडरस्को, हाँ हाँ, जरूर करूँगा। आपकी बातें मुझे माननी ही नहीं है, मुझे तो करना है और बस करूँगा। पिछले तीन साल से आपने जो दर्द दिया है, वह दर्द तो चुकता करना ही है ना। शायद आपको पता नहीं, हर रात कितना ज़्यादा दर्दनाक होता था हमारे लिए। नींद नहीं आती थी, बस आप ही आप दिखते थे। आपका खूबसूरत बदन, आपके गुलाबी होंठ, आपका खूबसूरत मासूम सा चेहरा और बस आप ही आप। राधिका को कुछ याद आया और गुस्से के साथ उसे दूर धक्का देकर कहती है, अंडरस्को, आप अभी चालीस साल के हो चुके हो, मतलब आप बुढ़े हो चुके हो। और अभी मैं बस पच्चीस साल की हूँ, मैं काफ़ी यंग हूँ। ये सुनकर मेघांश को काफ़ी गुस्सा आया, क्योंकि उसे बिल्कुल पसंद नहीं था अपनी उम्र सुनना। वह गुस्से के साथ कहता है, अंडरस्को, अगर आपने हमारी उम्र के बारे में फिर से कुछ कहा ना, हम आपको छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि हमें पसंद नहीं है हमारी उम्र के बारे में सुनना। हमें पता है हमारी उम्र कितनी है। ये सुनकर राधिका गुस्से से कहती है, अंडरस्को, अगर आपकी शादी सही वक्त पर हुई होती तो आज आपकी बेटी की शादी होती। अब और आपको अभी भी यह सब करना है, आप बहुत ही ज़्यादा गंदे हो, बहुत ज़्यादा। ये सुनकर मेघांश उसके कपड़ों को उसके बदन से अलग करते हुए कहता है, अंडरस्को, ऐसा कुछ नहीं है, वहाँ पर कंफर्टेबली हम कर नहीं पाएंगे, ये हमारा बेड है, यहाँ पर हम कंफर्टेबल हैं। ये बोलते हुए वह उसके गाल पर हाथ रखता है और उसके होंठों को चूमने लगता है। राधिका गुस्से से उसके चेहरे को दूर हटाते हुए कहती है, अंडरस्को, नहीं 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 और नहीं, अब बस हुआ। वह कहाँ रुकने वाला था, वह रुकता ही नहीं। वह उसके ऊपर आ जाता है और तभी अचानक पांचों बच्चे एक साथ उसे कमरे में आ जाते हैं और उन्हें देखकर राधिका डर जाती है और थोड़ा दूर हट जाती है। मेघांश उसे अपने करीब खींच लेता है और बच्चों को देखते हुए कहता है, अंडरस्को, यहाँ पर क्या चाहिए तुम सबको, जाओ यहाँ से। ये सुनकर छोटा वाला कहता है, अंडरस्को, पर पापा, आप मम्मी के साथ क्या कर रहे हो, हमें आप लोगों के साथ सोना है, हमें कुछ नहीं पता। ये सुनकर राधिका उठकर जाने लगती है, पर मेघांश अपने पैरों से उसके पैरों को पकड़ लेता है और गुस्से के साथ उसे खुद को महसूस करवाते हुए कहता है, अंडरस्को, महसूस करो हमें, हम कितने ज़्यादा बेताब हैं आपको पाने के लिए, और आपको उनके पास जाना है। कल ही हम उन सबको बोर्डिंग स्कूल भेज देंगे। पहले जब ये सब नहीं थे तब अच्छा था। राधिका काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और ज़बरदस्ती पूरा जोर आजमा कर मेघांश को दूर करती है और अपने बच्चों के पास जाकर उन्हें गले लगा लेती है। सारे बच्चे उसे भी गले लगा लेते हैं और मेघांश गुस्से से अपने बच्चों को देखने लगता है। राधिका भी गुस्से से मेघांश को देखकर अपने बच्चों को लेकर कमरे में आ जाती है और लेट जाती है।
मेघांश गहरी सांस लेकर खुद को शांत करने के लिए सिगार निकालकर कश भरने लगता है, पर वह शांति नहीं कर पा रहा था। उसे चाहिए राधिका। वह खुद को बिल्कुल कंट्रोल नहीं कर पा रहा था। वह थोड़ा इंतजार करने लगा बच्चों के सो जाने का, पर बच्चे तो सोने का नाम ही नहीं ले रहे थे। वे कहानी सुनना चाहते थे राधिका से, और ऐसे ही वो सब कब सो जाते हैं किसी को पता ही नहीं चलता। अगले दिन सुबह राधिका धीरे धीरे आंखें खोलती है तो खुद को किसी के मजबूत बाहों में पाती है। वह चेहरे को पीछे करके देखती है तो मेघांश उसे पकड़कर सोया हुआ है। उसके चेहरे पर खून लगा था, उसके शर्ट पर भी खून लगा था। उसकी आंखें बंद थीं और उसके खूबसूरत सुनहरे सिल्की साइन बाल बिखरे हुए थे। उसके होंठ पूरी तरीके से गुलाबी पड़ चुके हैं और उसके गाल भी गुलाबी हो चुके थे। वह काफ़ी ज़्यादा हैंडसम और आकर्षक लग रहा था, पर खून को देखकर राधिका काफ़ी डर जाती है और उसे दूर धक्का देकर बिस्तर से उठ जाती है। यह महसूस करके मेघांश भी उठ जाता है और राधिका को देखकर गुस्से के साथ कहता है, अंडस्को, ये सब क्या है? आप उठ गई क्यों? करीब आओ, हमने उठने की परमिशन नहीं दी। आओ हमारे करीब, हमें और थोड़ा सोना है। हम थक चुके हैं, कुछ देर पहले हम घर लौटे हैं और बच्चे अभी घर पर नहीं हैं। वे लोग बाहर खेल रहे हैं। ये सुनकर राधिका गुस्से से कहती है, अंडस्को, पर हमें आपके करीब नहीं रहना, हमें आपके साथ नहीं रहना, हमें अच्छा नहीं लगता आपके साथ रहना। आप जाए यहाँ से, छोड़ दीजिए हमें, हमारे करीब मत आना, हम जा रहे हैं बच्चों के पास। ये बोलते हुए राधिका वॉशरूम भाग जाती है और उसके पीछे पीछे मेघांश भी भागते हुए जाता है और उसे अपनी बाहों में उठाकर वॉशरूम का दरवाज़ा अंदर से लॉक कर देता है। कुछ घंटे बाद वॉशरूम का दरवाज़ा खुलता है और मेघांश अपनी शर्ट के बटन लगाते हुए बाहर आता है। वह काफ़ी ज़्यादा फ्रेश लग रहा था। उसके बाल थोड़े गीले थे और राधिका धीमे कदमों से बाहर आती है। वह खड़ी नहीं हो पा रही थी, वह लंगड़ाते हुए आ रही थी। वह आकर बिस्तर पर लेट जाती है और अपने पेट पर हाथ रख लेती है, क्योंकि मेघांश ने फिर से उसके साथ वह सब किया था, वह भी जानवरों की तरह बहुत ही बुरी तरीके से। इधर मेघांश बाहर आ जाता है और देखता है कि उसके सारे बच्चे सोफे पर बैठे हुए थे और न्यूज़पेपर पढ़ रहे थे। उसके बड़े वाले बेटे के हाथ में न्यूज़पेपर है और उसे देखकर सारे भाई भी उसे कॉपी करने की कोशिश कर रहे थे। वह अपनी प्यारी आवाज़ में धीमे से कहता है, अंडरस्को न्यूज़पेपर। ये सुनकर वह उसके होठों को सहलाते हुए कहता है, अंडरस्को, अभी तो ठीक से बोलना भी नहीं आता तुम्हें। वह कुछ नहीं कहता, वह चुपचाप रहता है। उसे चुपचाप देखकर मेघांश उसके गाल पर हाथ रखता है और कहता है, अंडरस्को, हम आपके पापा हैं, हमें पापा बोलो। वह कुछ नहीं कहता। वह पापा क्यों नहीं कह रहा था, यह मेघांश जानना चाहता है। इसलिए वह उसके छोटे से हाथ को पकड़ लेता है और उसे सोफे से नीचे उतारता है और एक घुटनों के बल नीचे बैठकर उसके दोनों हाथों को पकड़ लेता है। उसके आंखों में देखते हुए पूछता है, अंडरस्को, आप हमें पापा क्यों नहीं कह रहे हो? हमें रीजन बताओ। वह चेहरा घुमा लेता है और बिना एक्सप्रेशन के साइड में देखने लगता है।
तो मेघांश उसके छोटे से सर को पकड़कर उसे अपने दोनों हाथ से उठाकर हवा में कर लेता है और पूछता है, अंडरस्को बताए। वह अपनी धीमी आवाज में कहता है, अंडरस्को क्योंकि आपकी वजह से मम्मी रोती है हर रात। ये सुनकर मेघांश हैरान हो जाता है और कहता है, अंडरस्को हमारी वजह से। वह कुछ नहीं कहता, वह अपना चेहरा फेर लेता है और उसे ऐसा करता देखकर मेघांश उसे सीने से लगाकर कहता है, अंडरस्को हमें माफ कर दो बच्चा। ये सुनकर वह उसे दूर हटाते हुए कहता है, अंडरस्को हमें ये सब पसंद नहीं है और आपको माफ़ी मम्मी से मांगनी चाहिए। ये बोलते हुए वह चुप हो जाता है। उसे चुप होता देखकर मेघांश उसके गाल पर हाथ फेरकर प्यार से कहती है, अंडरस्को ठीक है बच्चा, हम माफ़ी मांग लेंगे, आप हमसे नाराज मत रहना। आप अपने भाइयों के साथ खेलो, आपको आपका बचपन जीना है। हम नहीं चाहते कि आप हमारे जैसा बनो, आपको आपका बचपन खुलकर जीना है। आपके पास आपकी मम्मी है, पापा है, दोनों ही आपसे इतना प्यार करते हैं, तो आपको खुश रहना चाहिए। क्यों खुद को हमारे जैसा बना रहे हो? हम नहीं देखना चाहते कि आप हमारे रूप में तकलीफ उठाएं। वह कुछ नहीं कहता, उसके गोद से उतरकर सोफे पर न्यूज़पेपर लेकर बैठ जाता है। फिर से गहरी सांस लेता है और पीछे राधिका को देखता है, जो हैरानी से उसे ही देख रही थी। राधिका को देखते ही वह अपने चेहरे के एक्सप्रेशन सख्त कर लेता है ताकि राधिका को उसका कमजोर पक्ष न दिखे। पर राधिका ने देख लिया था। वह कुछ नहीं कहती। वह आकर अपने बच्चे से न्यूज़पेपर छीन लेती और डांट कर कहती है, अंडरस्को क्या आपको सुनाई नहीं दिया? आपके पापा ने क्या कहा? आपको खेलना चाहिए, ये सब नहीं करना चाहिए। आपको खेलना चाहिए जाकर अपने भाइयों के साथ। हम आप सबके लिए आज अपने हाथों से खाना बनाएंगे। वह चला जाता है खेलने के लिए, हालांकि उसे बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं है खेलने में। ये बस वह अपने मम्मी के लिए कर रहा था। उसे अपनी बात ना मानता देखकर मेघांश राधिका को देखता है और कहता है, अंडरस्को ख्याल रखना बच्चों का, हम बाहर जा रहे हैं, आने में रात हो जाएगी। राधिका कुछ नहीं कहती और मेघांश उसके करीब आकर उसकी कमर को पकड़ के उसे खींच लेता है अपने पास। उसे गले लगाकर उसके खूबसूरत चेहरे को देखता है और उसके होठों को चूम लेता है। फिर कहता है, अंडरस्को हम प्रोटेक्शन लेकर आएंगे, अभी हम बच्चा नहीं चाहते। उसकी बातें सुनकर राधिका गुस्से से उसे देखती है और उसे दूर धकेल देती है। वह जाने लगती है तो मेघांश उसे पीछे से बाहों में भरकर कहता है, अंडरस्को हम मजाक नहीं कर रहे हैं, हम सच कह रहे हैं। जैसे जैसे राधिका मेघांश की सारी बातें सुनती है, उसे लग रहा था कि तीन साल पहले यह आदमी उसे मारना चाहता था, उसे जान से मारना चाहता था। यह अचानक क्यों बदल रहा है? शायद इसके पीछे भी कोई राज है या कोई चाल है, या फिर यह इंसान ही खराब है। वह शायद समझ नहीं पा रही है, उसे वक्त चाहिए समझने का। सोते हुए वह एक गहरी सांस लेती है और उसका हाथ दूर करती है और कहती है, अंडरस्को छोड़िए।
उसकी बातें सुनकर मेघांश गुस्से से कहता है, अंडस्को, क्यों छोड़ें? नहीं छोड़ेंगे, अब कहीं नहीं जाने देंगे। तीन साल बहुत ही दर्द के साथ बिताए हैं, अब और नहीं। अब और हमें मंजूर नहीं है दर्द। अब हमें आप चाहिए चाहे कुछ भी हो जाए। देखना आपको हमने ढूंढ कर निकाला, आप अगर पाताल में चले जाते या आसमान में, हम ढूंढ कर लाते। ये सुनकर राधिका गुस्से से कहते, अंडस्को, ढूंढ कर लाकर मार देते हैं ना, फिर दर्द से तड़पाते है ना, यही तो चाहते हो आप। हमें मारना तो अभी तक जिंदा क्यों रखा है? अभी तो हम आपके सामने हैं, मार दीजिए। वैसे भी अभी हमारे बच्चे भी बड़े हो चुके हैं, अब क्या ही फर्क पड़ता है। राधिका की बातें सुनकर मेघांश उसके बालों को खोलते हुए कहता है, अंडस्को, हमने कहा ना, हम आपको दूसरी तरीके से सजा देंगे, ऐसे नहीं। बहुत ही गलत फैसला लिया था आपको मारने का। अफसोस है हमें उस फैसले पर कि हम आपको मारना चाहते थे। हम आपको नहीं मारेंगे, बिल्कुल नहीं। अच्छा हुआ आप भाग गई थी, अच्छा हुआ तीन साल बाद मिली। ये बोलते हुए मेघांश उसके गाल पर हाथ रखता है और उसे सीने से लगा लेता है। तभी मेघांश को कुछ याद आता है और वह कहता है, अंडस्को, यानी कि वह मेरा बेटा नहीं है, मेरे से अलग ही बच्चे हुए थे, वह किसी और का है जो कि इस दुनिया में नहीं है। तो मैं उसके असली माता पिता को ढूंढने की कोशिश करूंगा और उसे देकर आऊंगा। राधिका को काफ़ी गुस्सा आता है और वह कहती, अंडस्को, बिल्कुल नहीं, वह हमारे साथ रहने वाला है, उसे आपकी आदत पड़ चुकी है, वह आपको पापा मानता है और आप इतने ज़्यादा बेदर्द कैसे हो सकते हो? आप उसे अपने बेटे जैसा प्यार क्यों नहीं करते? ये सुनकर मेघांश को याद आने लगता है कि राधिका के मम्मी पापा भी तो उसके मम्मी पापा नहीं थे, कोई रिश्ता भी नहीं था। वे तो बस काम करते थे पर उसे बेटे जैसा प्यार भी करते थे। ये सोचकर वह गहरी सांस लेता है और कहता है, अंडस्को, ठीक है। ये बोलते हुए वह राधिका को लेकर गार्डन में आ जाता है और देखता है चारों बच्चे खेल रहे थे, पर उसका बड़ा बेटा सोफे पर चुपचाप बैठा हुआ है, बिना किसी एक्सप्रेशन के सामने देख रहा है। ऐसा देखकर मेघांश को काफ़ी बुरा लगता है और वह राधिका से कहता है, अंडस्को, यह ऐसा क्यों बना? हमें काफ़ी बुरा लग रहा है। ये सुनकर राधिका गहरी सांस लेती और कहती, अंडस्को, वह हमें भी नहीं पता, हमें भी काफ़ी बुरा लगता है, काफ़ी ज़्यादा बुरा लगता है। ये बोलकर वह गुस्से के साथ अपने बच्चों के पास जाने लगती है, पर तभी चारों बच्चे राधिका को घेर लेते हैं और कहते हैं, अंडस्को, हमें फाउंटेन में नहाना है, हमें फाउंटेन में नहाना है। ये सुनकर राधिका हैरान हो जाती है और कहती है, अंडस्को, वह कोई नहाने की चीज़ है, पुल में जाकर नहाओ, वहां पर नहीं। मेघांश को तो पता है कि चारों बच्चों को फाउंटेन में नहाना कितना ज़्यादा पसंद है, इसलिए वह परमिशन दे देता है। राधिका हैरानी से उसे देखने लगती है और कहती है, अंडस्को, आप क्या कर रहे हो? वह कोई नहाने की जगह है, बच्चों को परमिशन दे रहे हो? मेघांश हंसकर कहता है, अंडस्को, बच्चों को अच्छा लगता है और जो उन्हें अच्छा लगता है उन्हें देना चाहिए।
जो चीज़ हमें नहीं मिली, हम नहीं चाहते कि हमारे बच्चे के पास होते हुए भी ना मिले। क्या होने वाला है इसके बाद? क्यों मेघांश राधिका को फिर से प्यार के जाल में फंसा रहा है? क्या वह राधिका से अभी भी प्यार करता है या फिर यह बस उसका धोखा है? और कब मेघांश को सारी सच्चाई पता चलने वाली है? जानने के लिए पढ़ते रहिए। रात का वक्त, एक खूबसूरत सा पैलेस। उसके ही एक कमरे के अंदर सिया बैठी हुई थी। उसका हाथ उसके पेट पर था। वह प्रेग्नेंट थी और उसके बगल में ही एक प्यारा सा छोटा बच्चा सो रहा था और उसके मुंह में निप्पल था। वह काफ़ी ज़्यादा थकी हुई लग रही थी। उसकी आंखों के नीचे डार्क सर्कल थे, पर फिर भी वह काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी। उसने पीले रंग की बनारसी साड़ी पहनी थी और सफ़ेद रंग का ब्लाउज, जो कि काफ़ी खूबसूरत लग रहा था। उसके मांग में सिंदूर था, हाथों में चूड़ियाँ और गले में मंगलसूत्र। कमरे का दरवाज़ा खुलता है और रिदांश कमरे में आकर दरवाज़ा बंद करता है। अपनी कोट को साइड में रखकर बिस्तर पर बैठता है। उसे देखकर अजीब तरीके से मुस्कुराकर कहता है, अंडस्को, क्या हुआ तुम्हें? सिया कुछ नहीं कहती, बस सिर नीचे झुका लेती है। इसे देखकर वह अपनी शर्ट उतार कर साइड में फेंकता है और उसके करीब आकर बैठ जाता है। अपने बेटे को देखकर उसके मुंह से निप्पल खींचकर निकालने ही वाला था कि सिया उसका हाथ पकड़ के रोते हुए कहती है, अंडस्को, नहीं, प्लीज ऐसा मत करिए, वह उठ जाएगा, बहुत मुश्किल से सोया है, वह बहुत रो रहा था। उसकी बातें सुनकर रिदांश उसके गाल को थपकाता है और कहता है, अंडस्को, तो क्या हुआ, उठ जाएगा तो तुम हो ना संभालने के लिए, संभाल लेना उसे। वैसे भी काफ़ी ज़्यादा थक चुका हूँ, काफ़ी लोगों को निपटाना जो था आज। पता नहीं क्यों सब मेरे खिलाफ चले जाते हैं। देखा ना, मेरे खिलाफ जाने का नतीजा अभी सब टीवी पर दिख रहा है, न्यूज़ पेपर में चल रहा है। चलो जो भी हो, अभी मुझे तुम्हारे करीब आना है। ये सुनकर वह अपने पेट पर हाथ रखती है और कहती है, अंडस्को, नहीं, प्लीज़, आप कुछ महीने इंतजार नहीं कर सकते। ये सुनकर वह गुस्से से कहता है, अंडस्को, हम क्यों इंतजार करें, हमें इंतजार नहीं करना चाहिए। ये कहते हुए वह उसे बिस्तर पर लेटाकर उसके ऊपर आ जाता है और उसके पेट पर दबाव न देते हुए उसके होठों को चूमने लगता है। तभी अचानक गलती से बच्चे के मुंह से नेपल निकलकर नीचे गिर जाता है और वह गला फाड़कर रोने लगता है। उसे रोता देखकर रिदांश को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वह कुछ करने ही वाला था कि सिया उसे गले लगा लेती है और कहती है, अंडस्को, प्लीज़ प्लीज़ कुछ मत करिए ना, मैं उसे सुलाती हूँ, प्लीज़। सिया को गले लगाता देखकर वह एक गहरी सांस लेता है और उसके होठों को थोड़ी देर तक चूमता है। सिया अपने बच्चे के सीने को थपकाने लगती है और निप्पल उठाकर उसके मुंह में फिर से रख देती है, तो वह फिर से सो जाता है। रिदांश उसे लेटा देता है और उसके पेट पर बिना दबाव दिए उसके साथ फिजिकल होने लगता है। जब तक वह खुश नहीं हो जाता, उसे छोड़ता नहीं है।
जब उसका मन भर जाता है, वह उसे छोड़कर अपने बच्चे के बगल में लेट जाता है और उसके प्यारे गोरे गालों पर हाथ रखकर कहता है, अंडस्को, ये बिल्कुल मेरे जैसा है, क्योंकि यह मेरा बेटा है। सिया आँसू भरी आँखों से उसे देखती है और हाँ कहती है। सिया की आँखों में आँसू देखकर वह उसके आँसू साफ करता है और कहता है, अंडस्को, रोना बंद करो, जाकर फ्रेश हो लो, तब तक हम हमारे प्यारे बच्चे के साथ वक्त बिताते हैं। हमारे प्यारे छोटे से बच्चे से कितना ज़्यादा प्यार है, मन कर रहा है बस हम हमारे बच्चे को देखा ही करें। ये कहते हुए वह उसके मुंह से निप्पल निकालता है और उसके होठों को चूम लेता है। फिर उसे सीने से लगाकर उसके गाल को चूमता है और उसकी पीठ पर थपकी देने लगता है। ये सब महसूस करके बच्चा आंखें खोलकर रिदांश को देखता है और कुछ देर तक उसके चेहरे को देखने के बाद उसके सीने पर सिर रखकर कंफर्टेबल हो जाता है और फिर से सो जाता है। रिदांश ये देखकर संतोष से कहता है, अंडस्को, देखो अब नहीं रो रहा है मेरा बच्चा मेरे पास आकर। सिया फ्रेश होकर बाहर आती है और आकर बिस्तर पर बैठ जाती है और कहती है, अंडस्को, काफ़ी दिन हो गए माँ बाबा से मिले, मन कर रहा है, क्या आप मिलने ले जाएंगे? ये सुनकर वह हंसते हुए कहता है, अंडस्को, बेडरूम से हम तुमको निकलने नहीं देते और माँ बाबा से मिलने देंगे, ये हो ही नहीं सकता है। सोचकर देखो, इतने साल हो गए हैं, तीन साल तुम्हें बेडरूम से निकलने नहीं दिया। सिया आंसू साफ करती है और उसे याद आता है कि तीन सालों से वह इसी बेडरूम में पड़ी हुई है। बस खाना आता है, वह नहाती है, खाती है और यह आदमी आकर अपना काम पूरा करता है। यहाँ तक कि जब बच्चा होने वाला था तब भी इस आदमी ने अस्पताल को ही घर में बुला लिया था। यहाँ तक कि इस कमरे से बाहर किया है उसने वह भी नहीं देखा था। ये सब सोचते हुए वह आंसू साफ करती है और अपने पेट पर हाथ रखकर धीरे धीरे बिस्तर पर आकर बैठ जाती है। इसे देखकर रिदांश उसके करीब आकर पास से अपना बेल्ट पहनते हुए कहता है, अंडस्को, चलो एक काम करता हूँ, आज तुम्हें पैलेस घुमाता हूँ। पैलेस तो घूम ही सकती है और वैसे भी अब दो बच्चे हो ही चुके हैं, अब कहाँ ही भाग जाओगी, अब तुम भाग नहीं सकती हो।
वो भी जाकर पढ़ लो, क्योंकि इस novel में और भी बहुत सारे किरदार हैं जो काफ़ी ज़्यादा आप सबके दिल को छू लेंगे। तो मैं इतनी तारीफ़ कर रही हूँ, मतलब कुछ तो बात होगी ना, तो सब जाकर पढ़ लेना और मुझे वहाँ पर कमेंट करके बताना कैसा लगा।
ये कहते हुए वह वॉशरूम चला जाता है और कुछ देर बाद बाहर आता है, फ्रेश होकर और अपने बेटे को गोद में उठा लेता है। देखता है तो उसने डायपर गंदा कर दिया था।
बाकी डेली न्यू न्यू चैप्टर मैं अपलोड करती हूँ, चैप्टर्स का लिंक मैं कम्युनिटी में पोस्ट करती हूँ और अगर आप सबको लिंक चाहिए तो आप सब मेरे WhatsApp channel को ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक मैंने फर्स्ट कमेंट पर पिन कर दिया है और डिस्क्रिप्शन में भी आप सबको मेरे WhatsApp channel का लिंक मिल जाने वाला है, तो जाकर जल्दी से रीड कर लीजिए novel को।
सिया को देखता है और सिया उसके करीब आकर उसे अपने गोद में उठा लेती है और अच्छे से डायपर चेंज कर देती है और फिर रिदांश को देती है। रिदांश भी उसे अपने गोद में उठा लेता है और दरवाज़ा खोलकर बाहर आ जाता है। सिया बाहर जाने में थोड़ी डर रही थी, पर रिदांश उसे देखता है और आने का इशारा करता है। वह भी उसके पीछे पीछे आ जाती है। बाहर का नज़ारा देखकर वह हैरान हो जाती है। बाहर एक लंबा गलियारा था, इसके आसपास और भी कई सारे कमरे थे, जिनके दरवाजे सोने से बने हुए थे और डायमंड भी लगे हुए थे।
जब उसे यहाँ पर लाया गया था, उसकी आंखों में पट्टी बांधी गई थी, इसलिए उसने ये सब देखा नहीं था। अब ये सब देखकर वह हैरान हो जाती है और उससे भी ज़्यादा हैरानी के साथ रिदांश के पीछे पीछे जाने लगती है। काफ़ी देर तक लंबे कॉरिडोर को पार करने के बाद एक बड़ा सा जगह आता है और सामने सीढ़ी थी, जिस पर रेड कार्पेट बिछा हुआ था और ऊपर एक बड़ा सा झूमर लटका हुआ था जो सोने से बना हुआ था। उस पर कई सारे हीरे वाले लाइट लगे थे, जिसे देखकर वह और भी ज़्यादा हैरान हो जाती है। रिदांश पीछे मुड़कर उसे देखता है और उसका हाथ पकड़कर खींचते हुए उसे नीचे लेकर आता है। नीचे आकर सिया देखती है कि कई सारे सर्वेंट्स थे, सब अपना अपना काम कर रहे थे, कोई उन्हें नहीं देख रहा था। उसके बाद रिदांश उसे बाहर लाता है और गार्डन में लेकर जाता है। गार्डन काफ़ी ज़्यादा बड़ा था और काफ़ी खूबसूरत था। गार्डन में एक बड़ा सा तालाब था, जिसमें कई सारे कमल के फूल खिले हुए थे। उसमें ज़्यादा पानी नहीं था और बहुत खूबसूरत साफ पानी था, इतना साफ कि पिया भी जा सकता है। सिया वहां पर जाने लगती है तो रिदांश पीछे से उसे गले लगाकर कहता है, अंडस्को, बच्चे को जरा पकड़ो। सिया बच्चे को पकड़ती है और रिदांश एक फूल तोड़कर उसके करीब आकर उसके बालों में लगा देता है। उसके गाल को चूमकर कहता है, अंडस्को, देखा ना, तुम्हारा पति कितना ज़्यादा अमीर है और तुम तुम्हारे इस अमीर पति को छोड़कर भागना चाहती हो। ये सुनकर वह आंसू साफ करती है और कहती है, अंडस्को, अब क्या ही फ़ायदा भगाने का, कुछ नहीं है मेरे पास भागने के लिए और मैं मेरे बच्चों को छोड़कर कहाँ जाऊंगी। मैं मेरे बच्चों को छोड़कर जा ही नहीं सकती हूँ, मुझे मेरे बच्चों के साथ ही रहना है। बोलते हुए वह आंसू साफ करती है, जिसे देखकर रिदांश मुस्कुराता है और कहता है, अंडस्को, ये हुई ना अच्छी बात। ये सुनकर काफ़ी अच्छा लगा। ये बोलते हुए वह मुस्कुराता है। दूसरी तरफ मेघांश का पैलेस। मेघांश गया ही नहीं था बाहर, वह अभी भी गार्डन में ही था, राधिका के साथ, अपने बच्चों के साथ। उसके चारों बच्चे फाउंटेन में नहा रहे थे और वह देख रहा था अपने बच्चों को। तभी वहां पर कोई आता है जिसे देखकर राधिका हैरान हो जाती है और मेघांश को देखने लगती है। इधर वहां पर और कोई नहीं, आयांश और खुशी हैं। उनके साथ उनकी दोनों बेटियां भी थीं। खुशी को देखकर राधिका खुशी के साथ कहती है, अंडस्को, कैसी हो खुशी, यहाँ आओ, ये तुम्हारी बेटियां हैं। वह मुस्कुराते हुए कहती है, अंडस्को, हाँ, यह मेरी दोनों बेटियां हैं, आंचल और श्रुति। ये सुनकर राधिका मुस्कुराते हुए कहती है, अंडस्को, कई सालों बाद हम मिल रहे हैं, तुम अच्छी हो ना। इधर उन सब की यह बातें सुनकर मेघांश मुंह बनाकर कहता है, अंडस्को, हमसे तो कभी ऐसे नहीं कहा। उसकी बातें सुनकर राधिका गुस्से से रहती है, अंडस्को, आप कुछ ना कहें तो ज़्यादा बेहतर है। तभी आयांश का ध्यान जाता है चारों बच्चों पर जो खेल रहे थे और बड़ा वाला अभी भी चेयर पर बैठा हुआ है और बिना एक्सप्रेशन के सामने देख रहा है। उसे बच्चों को देखकर वह कहता है, अंडस्को, ये तो मेघांश की कार्बन कॉपी है।
उसकी बातें सुनकर बच्चा झल्ला जाता है और कहता है, अंडस्को, नहीं बिल्कुल नहीं, हम इनकी तरह नहीं हैं। ये सुनकर आयांश मुस्कुराते हुए कहता है, अंडस्को, बात भी दूर रहकर भी अच्छे से सीखा है। और इन चारों को देख लो, कैसे बदतमीजी से बात करते हैं। इन्हें तो अभी भी बात करने का तमीज भी नहीं पता, पर यह अभी से नजाकत से बात कर रही है। मेघांश कुछ नहीं कहता, वो बस अपने बड़े वाले बेटे को देखता है। इधर खुशी चारों बच्चों के पास जाकर चारों बच्चों को देखती है और उसके बाद बड़े वाले को देखकर राधिका से पूछती है, अंडस्को, तुमने तुम्हारे बड़े वाले बेटे का नाम क्या रखा है? ये सुनकर राधिका फटाफट जवाब देते हुए कहती है, अंडस्को, हमने उसका नाम रुद्रांश रखा है। रुद्रांश इधर आओ बच्चे। ये सुनकर वह अच्छे से उठाकर उनके करीब आता है, जिसे देखकर खुशी उसे गले लगा कर कहती है, अंडस्को, कितना प्यारा है और यह कितना ज़्यादा स्वीट भी है। कैसे बात मान रहा है और यह चारों हर वक्त शैतानी करते रहते हैं। राधिका आँसू साफ कर देती है और कहती है, अंडस्को, बदकिस्मती से हमने बहुत मिस किया है हमारे बच्चों की शैतानियों को। सब उनकी वजह से हुआ, खैर वह सब सोचने से क्या ही होने वाला है, सच्चाई बदलने तो नहीं वाली है। ये बोलते हुए राधिका गहरी सोच में डूब जाती है और मन में रहती है, अंडस्को, अब हमें बस जानना है किस बात का बदला हमसे ये लेना चाहते हैं। अब और नहीं, अब हम उसे बात तक पहुंच के ही रहेंगे चाहे कुछ भी हो जाए। हमें अब जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि अब हमारे साथ हमारे बच्चे भी हैं। हम अकेले नहीं हैं और हमें पता है हमारे बच्चे हमारे बिना नहीं रह सकते हैं, उन्हें हमारी ज़रूरत है। ये सोचते हुए वह मेघांश को देखती है और उसे सोच में डूबा हुआ देखकर मेघांश उसके करीब आकर कहता है, अंडस्को, ज़्यादा अपने दिमाग में जोर डालने की ज़रूरत नहीं है, बच्चों को लेकर कमरे में चले जाए, हम इन्हें संभाल लेंगे। ये सुनकर राधिका गुस्से में रहती है, अंडस्को, आप कुछ नहीं कहे तो ज़्यादा बेहतर है। हमने कहा ना, हमें आपसे बात नहीं करनी है, हमें हमारा काम करने दीजिए। वैसे भी हम हमारी सहेली से बात कर रहे हैं। ये सुनकर मेघांश को काफ़ी गुस्सा आता है और वह गुस्से से कहता है, अंडस्को, आप ऐसे हमारे मुंह पर नहीं बोल सकती हैं। हमने मना किया ना तो आप क्यों हमारे मुंह पर बात कर रही हैं? हमें बिल्कुल पसंद नहीं है ये सब, आपको पता है ना हम काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है। राधिका कुछ नहीं कहती। दूसरी तरफ राजावत मेंशन, मेघांश की मम्मी गाल पर हाथ रखकर बालकनी के बाहर देखते हुए बैठी थी। तभी मेघांश के पापा अंदर आते हैं और उन्हें पीछे से गले लगाकर कहते हैं, अंडस्को, क्या सोच रही हो आप? ये सुनकर मेघांश की मम्मी कहती है, अंडस्को, आप ही बताएं, क्या ही सोच सकती हूँ। ऑब्वियसली हम इस बारे में ही सोच रहे हैं, अभी भी हमारा बच्चा हमसे नाराज है। उसे तो सच्चाई पता ही नहीं है क्यों हम उसे ऐसे बर्ताव करते थे, क्यों हम उसे प्यार नहीं करते थे। उसे जानना बहुत ज़रूरी है। अब लगता है हमें बता देना चाहिए क्योंकि वह अब कमज़ोर नहीं है, वह बहुत बहुत ज़्यादा ताकतवर है, वह कुछ भी कर सकता है। ये सुनकर मेघांश के पापा कहते हैं, अंडस्को, आपने सही बोला, अब हमें बता देना चाहिए।
वैसे भी सच छुपाने से नहीं छिपता, किसी न किसी दिन तो पता चलना ही है। पर एक चीज़ हम कभी नहीं भूलेंगे, जो कि यह है कि हमारे माता पिता ने हमारे साथ कितना गलत किया। अब तो हमारे बच्चों के साथ भी बहुत गलत किया। उनकी वजह से हमने दिल पर पत्थर रखकर हमारे बच्चों में भेदभाव किया। हम हमारे तीनों बच्चों से ही एक समान प्यार करते हैं। ये बोलते हुए वह एक गहरी सांस लेकर अपनी वाइफ को देखते हैं और वह भी उन्हें देखकर कहती है, अंडस्को, काश वह दिन कभी आया ही नहीं होता तो आज हमें हमारे बच्चे को इस हालत में नहीं देखना पड़ता। वह कितना नफरत करता है हमसे। ये बोलते हुए वह रोने लगती है और उन्हें रोता देखकर पापा उन्हें शांत करवाते हुए कहते हैं, अंडस्को, हमें पता है आपको बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है, पर हम क्या ही कर सकते हैं, जो होना था वह हो चुका है, क्योंकि हनी को कौन डाल सकता है। बोलते हुए वह शांत हो जाते हैं। उन्हें शांत होता देखकर मेघांश की मम्मी कहती है, अंडस्को, पर अब हम और नहीं रोक सकते। अब हम हमारे बच्चे को सब बताएंगे, वह जानना डिजर्व करता है। इतने साल हो चुके हैं, न किसी दिन जो चीज़ हमें सहना पड़ा वह उसे भी सहना पड़ सकता है। अभी तो ठीक है, पर इसलिए हमें सब सच सच बता देना चाहिए मेघांश को और कुछ भी छुपाना नहीं चाहिए। दूसरी तरफ मेघांश अभी गार्डन में था और उसके बच्चे अभी भी नहीं गए थे। वह सब झगड़ रहे थे और वह देख रहा था अपने बच्चों को। उनके झगड़े में भी अलग ही प्यार था, शायद भाइयों का प्यार ऐसा ही होता है। पर रिदांश ने कभी उसे उस नज़र से देखा ही नहीं। हालांकि वह बचपन में बहुत प्यार करता था अपने छोटे भाई से, पर रिदांश उसे बिल्कुल पसंद नहीं करता था, उसे नफरत करता था। क्या होने वाला है इसके बाद? अब मेघांश को सब सच्चाई पता चलने वाली है। क्या सच्चाई पता चलने के बाद राधिका और मेघांश में सब कुछ सही हो जाएगा, या मेघांश की अतीत में की गई गलतियों की वजह से राधिका उसे छोड़कर चली जाएगी? और बच्चे किसके साथ रहेंगे, मेघांश के साथ या राधिका के साथ? जानने के लिए पढ़ते रहिए। उद्धरण चिन्ह। गार्डन में राधिका अपने बच्चों को देख रही थी। वो सब खेल रहे थे। राधिका ने एक नज़र अपने बड़े बेटे पर डाली और उसके करीब जाकर उसके कंधे पर हाथ रखकर बोली, अंडस्को, क्या हुआ बच्चा? आप खेल क्यों नहीं रहे हो अपने भाइयों के साथ? आपको भी तो उनके साथ खेलना चाहिए ना। ये तो बुरी बात है कि आप नहीं खेल रहे हो। चलो उनके साथ खेलने चलो। राधिका की बातें सुनकर उसने राधिका को देखा और धीमी आवाज में बोला, अंडस्को, मम्मी। राधिका समझ गई कि उसे भूख लगी है। उसके सारे बच्चे बहुत छोटे थे, लेकिन एप्पल छोटी उम्र में ही बहुत समझदार बन चुका था। बाकी बच्चों के मुकाबले वह काफ़ी ताकतवर था और काफ़ी जल्दी चलना बोलना सीख गया था। इसी वजह से तीन साल की उम्र में भी वह पाँच साल के बच्चों जैसा लगता था। राधिका अपने बच्चों को अच्छे से देखती है और फिर बाकी बच्चों के पास जाती है।
वो सब उसे गले लगाते हैं। सभी अभी नंगे थे और नहा रहे थे। राधिका अपने बाकी बच्चों को देखती है, उन्हें गोद में उठाकर पानी में खड़ा कर देती है। उसके वाइट शर्ट को खोलकर अपने हाथ में ले लेती है और उसकी पैंट खोलने लगती है। वह अपना हाथ वहां पर रख देता है और कहता है, अंडरस्को नहीं। ये सुनकर राधिका हंसती है और कहती है, अंडरस्को अभी से इतना शर्म। वह कुछ नहीं कहता। तभी वहां पर मेघांश आता है और उसे देखता है। वह चुपचाप कर रहा था। बाकी बच्चे जाकर उसे पानी देते हैं, लेकिन वह हंसता तक नहीं। वह वैसे ही रहता है और उसे ऐसा करता देखकर मेघांश उसे बाहर निकाल लेता है और अपनी गोद में उठाकर ले जाता है। फिर वह बाकी बच्चों को भी बाहर निकाल लेता है। एक बच्चे को अपने कंधे पर रखता है, दूसरा बच्चा भी उसके कंधे पर आ जाता है और बाकी तीनों को वह अपनी गोद में उठा लेता है। उन सबको लेकर जाने लगता है। राधिका मुस्कुराते हुए यह नज़ारा देख रही थी। उसे काफी अच्छा लग रहा था कि इतने सारे बच्चे हैं। मेघांश हंस रहा था और थोड़ा शर्म भी महसूस कर रहा था। इसके बाद मेघांश बच्चों को अच्छे से शैम्पू करवाते हैं, नहलाते हैं और फिर उन्हें सूट पहनाकर पांच को लेकर अंदर आ जाते हैं। बिस्तर पर बिठा देते हैं और बच्चे अपना अपना फीड लेकर पीने लगते हैं। इस बीच बड़ा बेटा रुद्रांश राधिका को देखता है और राधिका उसे गोद में उठा लेत है। साड़ी का पल्लू थोड़ा ऊपर करके उसे फीड करवाने लगती है। मेघांश गुस्से से उसे देख रहा था और काफी गुस्सा आ रहा था। वह कुछ कहने ही वाला था कि राधिका हाथ दिखाकर उसे चुप करवा देती है और फीड करवाने लगती है। अब सारे बच्चे राधिका को ही देख रहे थे। उन्हें जानना था कि यह क्या हो रहा है। वो अपना अपना फीडर हाथ में पकड़ लेते हैं। छोटा बेटा जल्दी जल्दी राधिका के पास जाता है और राधिका उसके गाल पर लगे दूध को अपनी उंगली से साफ कर देती है और उसके गाल को सहलाती है। बड़े बेटे के चेहरे पर दूध लगा हुआ था। अब सबको समझ आ जाता है कि क्या हो रहा है। बाकी चारों बड़े बेटे को हटाने लगते हैं, लेकिन वह रोने लगता है। राधिका उन्हें शांत करते हुए कहती है, अंडरस्को रुको अब सब, और उसे दूध पिलाती है। वह सो जाता है। राधिका उसे उठाकर बिस्तर पर सुला देती है और छोटे वाले को अपनी गोद में ले लेती है। वह भी खुशी के साथ फीड करने लगती है। तभी वह आंखें बंद कर लेती है और गहरी सांस लेती है, क्योंकि उसने वाइट कर लिया था। मेघांश बुरी तरह से जल उठा था। उसे काफी गुस्सा आ रहा था और वह गुस्से के साथ कहता है, अंडरस्को मना किया था मैंने, मेरे बच्चों को ऐसे फीड नहीं करवा सकती हो तुम। राधिका गुस्से से कहती है, अंडरस्को आपको कुछ कहने की जरूरत नहीं है। बच्चे छोटे हैं, कम से कम बच्चों को पाँच साल तक माँ का दूध पीना चाहिए।
इससे बच्चे बहुत ज़्यादा स्ट्रांग बनते हैं। आप क्या चाहते हैं, आपके बच्चे कमज़ोर बने, वरना वो लोग कैसे आपके अंडरवर्ल्ड पर राज करेंगे? अगर कमज़ोर रहेंगे तो क्या करेंगे? आप तो परमानेंट तो नहीं हो, दुनिया से जाना तो है, सबको जाना होता है। आपकी बात बच्चे तो संभालेंगे, वो कमज़ोर रहेंगे तो क्या करेंगे? अभी मेरे बच्चे बस दो साल से निकलकर तीन साल में गिरे थे, वो अभी काफ़ी छोटे थे, उनके तो अच्छे से दांत भी नहीं आए, चार चार जनता आता है, किसी का तो दो ही आया है। ये बोलकर वह गुस्से के साथ मेघांश को देती है। फिर देखती है कि उसका बच्चा सो चुका है और उसके चेहरे पर सुकून है, जो सुकून उसने पहले कभी नहीं देखा। यह शायद माँ का प्यार था। वह उसे गले लगाती है और उसके सर को चूम देती है, फिर उसे अपने बड़े बेटे के पास सुला देती है। तीसरे बेटे को भी लेती है और उसे फीड करवाने लगती है। इससे मेघांश को और गुस्सा आता है और वह वहां से हट जाता है। कुछ देर बाद वह भी सो जाता है। बच्चों का पेट अभी काफ़ी छोटा था, इसलिए थोड़ा पीने से ही उनका पेट भर जाता था और वो आराम से सो जाते थे। इसके बाद राधिका चार नंबर वाले बेटे को और पाँच नंबर वाले बेटे को लेती है और दोनों को एक साथ फीडिंग करवाने लगती है। वो दोनों इतनी जल्दी नहीं सोते, काफ़ी देर तक पीते हैं। काफ़ी देर बाद चार नंबर वाला सो जाता है, लेकिन पांचवा अभी भी उसे नहीं छोड़ता। वह उसे सुला देती है और अच्छे से गोद में सुलाकर पिलाने लगती है। वह बस राधिका को देख रहा था, उसके चेहरे पर एक अजीब सा सुकून था। अब वह पूरी तरह से राधिका पर कब्जा बना लेता है और राधिका को गले लगाकर उसके सीने पर अपना सिर खींचने लगता है। उसे ऐसा करता देखकर राधिका उसके गाल पर हाथ रखती है और पूछती है, अंडस्को, क्या हुआ, सोना नहीं है तुम्हें? ये सुनकर वह दूसरे साइड चेहरा करके फिर से फीड करने लगता है। राधिका उसे दुपट्टे से ढक लेती है और उसकी पीठ को थपकी देने लगती है ताकि वह जल्दी से सो जाए। जैसे उसने सोचा था, ऐसा करने पर वह सो जाता है। लेकिन राधिका उसे छोड़ नहीं रही थी, इसलिए वह काफ़ी देर तक उसे ऐसे ही लेटे रहने देती है। जब महसूस करती है कि वह पूरी तरह से सो चुका है, तो वह धीरे से उसे देखती है और उसके सिर को चूम कर उसके मुंह से दूध जो लगा हुआ था उसे साफ करती है। फिर उसे सुला देती है और अच्छे से उन्हें ब्लैंकेट से ढक देती है। वह पीछे मुड़ती है और अपने दिल पर हाथ रख देती है, डर जाती है क्योंकि मेघांश उसे ही देख रहा था। वह काफी खतरनाक लग रहा था, उसके आगे लाल हो चुके थे। मेघांश के चेस्ट के पास से नसें और हाथों की नसें, सर की नसें दिख रही थी। वह बहुत गुस्से में था। राधिका पीछे हटने लगती है तो मेघांश उसे उठाकर दूसरे कमरे में ले जाता है और बिस्तर पर पटक कर उसके ऊपर आ जाता है। वह कहता है, अंडस्को, अब मेरी बारी है। राधिका हैरान हो जाती है और कहती है, अंडस्को, यह क्या कह रहे हो आप? छोड़ो ना, हमें ऐसा करना बंद करिए। उसकी बातें सुनकर मेघांश उसके ऊपर बैठ जाता है और अपनी शर्ट उतार कर साइड में फेंक देता है। उसके बाद उसके हाथों को अपने सीने पर रखता है। राधिका शर्मा जाती है क्योंकि वह काफ़ी दिनों बाद में उसे ऐसे देख रही थी।
उसके नसें काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहे थे। राधिका घबरा जाती है और कहती है, अंडरस्को, देखिए, हम काफ़ी थक चुके हैं। अभी हम ये सब नहीं करना चाहते, छोड़िए। राधिका की बातें सुनकर मेघांश उसके दोनों हाथों को पकड़ लेता है और उसके चेहरे के पास अपना चेहरा लाकर उसके नाक से अपना नाक रगड़ते हुए कहता है, अंडरस्को, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। और उसके बाद वह राधिका को देखा। उसके ऐसे नाक रखने से उसका और राधिका दोनों का ही नाक लाल हो चुका था, दोनों ही काफ़ी ज़्यादा। वह राधिका के गालों को चूमता है और उसके होठों को चूमने लगता है। राधिका उसे दूर हटाने की कोशिश करती है, चेहरे को घुमाकर कहती है, अंडरस्को, नहीं छोड़िए न, थक चुके हैं हम। उसकी बातें सुनकर मेघांश उसके सीने पर कर रखता है और कहता है, underscore, I won't leave you now, I need you. ये बोलकर वह नीचे उसके सीने को देखता है। उसने खुद को ठीक भी नहीं किया था और राधिका खुद को ठीक करने लगती है। लेकिन मेघांश उसका हाथ पकड़ लेता है और अपने सीने पर अपना सिर रखकर कहता है, underscore, now it is my turn. ये सुनकर राधिका उसे गुस्से से कहती है, अंडरस्को, आप ऐसा नहीं कर सकते हो, छोड़िए। वह सुनने वाला नहीं था। अगले ही पल वह शुरू हो जाता है और राधिका गहरी गहरी सांस लेने लगती है। उसके बालों को अपनी मुट्ठी में पकड़ लेती है, क्योंकि मेघांश न ही सिर्फ वह कर रहा था, बल्कि अजीब तरीके से भी कर रहा था। अब वह बच्चों की तरफ फीडिंग भी कर रहा था। काफी देर तक ऐसा करने के बाद वह अपना चेहरा उठाकर राधिका को देखकर कहता है, अंडरस्को, बच्चों का खाना है और आप ऐसे क्यों कर रहे हो? क्या आपको शर्म नहीं आती? इतने बड़े बड़े बेशर्म हो आप। ये सुनकर मेघांश बेशर्मी से कहता है, अंडरस्को, बेशर्म का मतलब है शेमलेस या अनअशेम्ड। ये सुनकर राधिका गुस्से से उसे दूर हटाने की कोशिश करती है, लेकिन वह पूरी तरीके से उसे जगह लेता है और फिर से वही करने लगता है। अब राधिका उसे जो चाहे करने देती है और खुद को ढीला छोड़ देती है। कुछ देर बाद मेघांश अपने चेहरे को उठाकर उसे देखा और अपना बेल्ट उतार कर साइड में रखता है। वह अपने कपड़े भी उतार देता है। राधिका घबरा जाती है और कहती है, अंडरस्को, अब पूरी तरीके से थक चुकी हूँ। जान निकाल दिया है आपने। बेचारे बच्चे शायद कल भूखे ही रह जाएंगे। आप इतने बड़े बेशर्म हो। उसकी बातें सुनकर मेघांश उसकी कमर को पकड़ के एक झटके में उसके अंदर एंटर करता है। राधिका के मुंह से एक चीख निकल जाती है और राधिका अपना चेहरा दूसरी साइड मोड़ देती है। गहरी गहरी सांस लेने लगती है और मेघांश मूव करने लगता है। उसके हर एक मूवमेंट से राधिका को भी काफ़ी अच्छा लग रहा था। काफ़ी दिनों बाद वह दोनों ऐसे करीब आए थे। आखिर में इतना सब कुछ के बाद मेघांश उसके साथ वह कर रहा था जो राधिका भी शायद चाहती थी।
क्योंकि मेघांश के ऐसे मूवमेंट से वह भी मचल रही थी। उसे भी अपने घास चाहिए था। अब वह दोनों पूरी तरीके से एक दूसरे में खोए हुए थे। राधिका गहरी गहरी सांस लेते हुए आंखों को बंद कर लेती और मेघांश को महसूस करने लगती। मेघांश आज तो पागलों की तरह उसके ऊपर चढ़ा हुआ था। दूसरी तरफ खुशी और आन्याश भी वहां पर आए हुए थे। खुशी कमरे में अपने बच्चों को सुला रही थी। बच्चे सो ही नहीं रहे थे और अयाश लैपटॉप लेकर काम कर रहा था। तभी खुशी को कुछ याद आता है और वह कहती है, अंडस्को, आपने तो छोड़ दिया था ये सब कुछ। मेघांश से भी रिश्ता तोड़ दिया था, तो फिर आप उसकी बातें सुनकर। अयाश उसे देखता है और कहता है, अंडस्को, मुझे पता है, मैंने उससे रिश्ता नहीं तोड़ा था। कुछ भी नहीं, मैं हर वक्त उसके साथ ही था। बस मैं उसे समझाना चाहता था कि राधिका को नहीं मारना है, क्योंकि राधिका की कोई गलती है ही नहीं। मुझे पता था वह जिस गलती की सजा दे रहा है, राधिका की है ही नहीं। मैंने उसे समझाया और अब उसने यह एक्सेप्ट कर लिया है। पर बात यह है कि राधिका को जानना चाहिए। मैं चाहता हूँ वह खुद राधिका को बताएं। दूसरी तरफ राधिका गहरी गहरी सांस ले रही थी और मेघांश प्यार कर रहा था उसे। मेघांश आज भी पूरी तरीके से खोया हुआ था राधिका में। अभी 20 मिनट हुए थे कि अचानक मेघांश के कान में रोने की आवाज आई। मेघांश ने देखा कि राधिका पूरी तरीके से थक चुकी थी। अभी 20 मिनट भी नहीं हुए थे और वह थक चुकी थी। इसे देखकर मेघांश बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हो गया और पीछे देखा। उसका सबसे छोटा बेटा अपने चेहरे पर हाथ रखकर रो रहा था और मामा मामा कह रहा था। वह दांत पीसकर कहता है, अंडस्को, क्यों यहाँ पर आए हो? हर वक्त बस मामा मामा करते ही रहते हो, क्या काम नहीं है? ये बोलकर वह कुत्ते के साथ राधिका को देखा और उसके ऊपर से उठ जाता है। ना चाहते हुए भी अपनी कमर पर टॉवल लपेटता है और राधिका के ऊपर ब्लैंकेट कर देता है। अच्छे से उसे ढक देता है और नीचे आ जाता है। वह देखता है कि उसका बेटा अपने आंखों को अभी भी रगड़ रहा है। वह उसके पास जाकर उसके आंखों से हाथ हटाता है और आंसू साफ करता है। उसे गोद में उठा लेता है। उसे अभी भी राधिका को चाहिए थी। अभी भी उसका मन बिल्कुल भी नहीं भरा था। उसने तो अभी शुरू ही किया था और अब यह आ गया, जिससे उसे काफी गुस्सा आ रहा था अपने बच्चों पर। वह राधिका के करीब उसे ले जाने लगता है कि यह चुप ही नहीं हो रहा था। ना चाहते हुए भी उसे बच्चों को राधिका के पास देना पड़ा और राधिका उसे अपने गले लगा लेती। उसे फीडिंग करवाने लगती है और वह राधिका को गले लगा लेता है और दूध पीते हुए सो जाता है। राधिका भी उसके पीठ को थपकी देने लगती है। तो क्या होने वाला है इसके बाद? क्या सच में मेघांश ने राधिका को माफ कर दिया है या फिर यह बस एक दिखावा है? और कब मेघांश को सारी सच्चाई पता चलेगी? और क्यों मेघांश के मम्मी पापा इतनी नफरत करते हैं मेघांश से? क्या कभी राधिका और मेघांश अपने बच्चों के साथ हैप्पी लाइफ स्पेंड कर पाएंगे?
जानने के लिए पढ़ते रहिए। 105 रिश्ता 20 प्यार या ज़रूर। रात का वक्त, मेघांश का कमरा। मेघांश काफ़ी देर तक इंतज़ार करता रहा कि कब उसका बेटा सोए। काफ़ी देर तक इंतज़ार करने के बाद भी जब उसका बेटा नहीं सोया तो उसे गुस्सा आ गया। वह खुद पर से कंट्रोल खो रहा था। उसे राधिका चाहिए थी। उसने तब शुरू ही किया था कि यह आ गया। वह काफ़ी ज़्यादा गुस्से में था। इधर राधिका भी अब सो जाती है, बच्चों को सुलाते हुए। ये देखकर मेघांश को और गुस्सा आता है। वह राधिका के पास लेट जाता है और उसकी कमर को पकड़कर मसलने लगता है, ताकि वह उठ जाए। राधिका उठती नहीं है, बल्कि गुस्से से उसके हाथ को हटा देती है। फिर मेघांश अपने बेटे को उठाकर बाहर ले जाता है और बच्चों के साथ सुला देता है। इसके बाद कमरे में आकर दरवाज़ा अंदर से बंद कर देता है और जल्दी से राधिका के करीब आकर उसके ऊपर आ जाता है। राधिका गुस्से से उसे दूर हटाते हुए कहती है, अंडस्को, छोड़िए ना, क्या कर रहे हैं? सो जाए, रात हो चुकी है, हम काफ़ी थक चुके हैं। एक तो सारे बच्चे, ऊपर से आप शुरू हो गए, अब प्लीज़ सोने दीजिए। ये सुनकर मेघांश ने ब्लैंकेट हटाकर खुद को पूरी तरह राधिका के ऊपर लेटाया। अब तो ऐसा लग रहा था कि बिस्तर पर केवल मेघांश ही लेटा हुआ था। उसने पूरी तरह से राधिका को ढक लिया था। राधिका गुस्से से कहती है, अंडस्को, सांस लेने में तकलीफ हो रही है, छोड़िए, हटाए। ये बोलते हुए अचानक उसके मुंह से चीख निकल जाती है और वह गहरी सांस लेने लगती है। मेघांश को देखती है। मेघांश काफ़ी ज़्यादा वाइल्ड हो चुका था। वह सुन भी नहीं रहा था, बस अपना काम कर रहा था। अब राधिका परेशान हो जाती है। उसे समझ आ जाता है कि यह आदमी नहीं मानने वाला है। जब तक उसे जो चाहिए वह नहीं मिलेगा, तब तक वह नहीं रुकेगा। रात भर मेघांश ने राधिका को परेशान किया। राधिका भी पूरी रात नहीं सोई, क्योंकि वह सोने ही नहीं दिया। सुबह के पाँच बजे बजे मेघांश ने उसे छोड़ा और गहरी सांस लेते हुए देखा कि राधिका भी गहरी गहरी सांस ले रही थी। उन दोनों के चेहरों पर थकान साफ दिख रही थी। मेघांश अजीब तरीके से मुस्कुराता है और खुद की सांसों पर काबू पाकर राधिका को देखता है। जब उसने राधिका के सीने पर हाथ रखा तो राधिका गुस्से से दूर हटा देती है और ब्लैंकेट को नीचे से उठाकर और तकिया को भी ठीक से रखकर लेट जाती है। खुद को ब्लैंकेट से ढक कर सो जाती है। तभी उसे याद आता है कि अगर बच्चों ने इस हालत में देख लिया तो क्या सोचेंगे। वह उठकर जाने लगती है। मेघांश भी उसके पीछे पीछे जाता है। ये देखकर राधिका रुक जाती है और कहती है, अंडस्को, आप पीछे पीछे क्यों आ रहे हैं? नहाने जाना है, आप ऐसे पीछा नहीं कर सकते। मेघांश उसे देखता है और कहता है, अंडस्को, हमें भी नहाना है आपके साथ।
राधिका गुस्सा हो जाती है और मेघांश को दूर धक्का देकर वॉशरूम चली जाती है और दरवाज़ा अंदर से बंद कर देती है। उसे पता है कि अगर मेघांश उसके साथ अंदर जाएगा तो वह वहाँ भी शुरू हो जाएगा और नहीं छोड़ेगा। राधिका को ऐसा करता देखकर मेघांश को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है। उसके अंदर की फीलिंग्स फिर से जाग जाती हैं। उसे अभी भी चाहिए था, क्योंकि तीन साल की भड़ास जो निकालनी थी, वह तीन दिन में निकल रही थी राधिका पर। उसने फैसला किया था कि वह राधिका को छोड़ेगा ही नहीं। जब मौका मिले, तब राधिका के साथ रोमांस करेगा। काफ़ी देर बाद राधिका बाहर आती है और अपने कपड़ों को सही करती है, बिस्तर को ठीक करती है और लेट जाती है। मेघांश भी उसी हालत में आकर लेट जाता है। उसे पकड़कर राधिका गुस्से से कहती है, अंडस्को, दूर रहिए। आप बहुत ही ज़्यादा पागल हो। आप कभी भी शुरू हो जाते हैं। एक तो अपने बच्चों का खाना खा लिया, न जाने बच्चे क्या कहेंगे। ये सुनकर मेघांश मुस्कुराता है और कहता है, अंडस्को, कोई बात नहीं, हम फिर से ट्राई कर लेते हैं और बच्चे हो जाएंगे। हमारे पास इतना ज़्यादा पैसा है कि हम एक साथ सौ बच्चों को पाल सकते हैं। हमें ट्राई करते रहना चाहिए, इससे कमी नहीं होने वाली है। राधिका हाथ जोड़ते हुए कहती है, अंडस्को, अरे बस करिए ना, पांच बच्चों को लेकर ही मैं परेशान हो गई। अगर सौ बच्चे होते तो मैं क्या करती। ये सोचकर वह मेघांश को डरते हुए देखती है। मेघांश मुस्कुराते हुए कहता है, अंडस्को, इमेजिन करने से भी ज़्यादा अच्छा है कि हम हकीकत में करें, क्योंकि हकीकत में करने का मज़ा कुछ और है। इमेजिन करने की ज़रूरत नहीं, हम हैं आपके सामने, हम सच कर सकते हैं। राधिका घबरा जाती है और कहती है, अंडस्को, नहीं, बिल्कुल नहीं, आप जाए, यहाँ से दूर रहिए, हमें ऐसा कुछ नहीं करना है, पागल कहीं के, छोड़िए। उसकी बातें सुनकर मेघांश मुस्कुराता है और उसे अपनी बाहों में भरकर सो जाता है। राधिका भी थकान के कारण जल्दी सो जाती है। दो घंटे बाद सारे बच्चे एक एक करके उठने लगते हैं। वे सभी उठ चुके थे। पांचों बच्चे उठने के बाद एक दूसरे को देखते हैं और अगले ही पल चारों बच्चे रोने लगते हैं, अंडस्को, मम्मा, मम्मा। रुद्रांश नहीं रो रहा था, वह चुपचाप बैठा था बिना एक्सप्रेशन के। चारों बच्चे रो रहे थे और उनकी रोने की आवाज़ बाहर भी आ रही थी, लेकिन अंदर से दरवाज़ा लॉक था। राधिका और मेघांश जिस कमरे में थे वह अंदर से लॉक था और वे दोनों एक दूसरे से लिपटकर सो रहे थे। वह सुबह उठकर पास से अपना ट्राउज़र पहन लेता है, क्योंकि वह ऐसे ही सो गया था बिना कपड़ों के। उसे जरूरत ही नहीं पड़ी। वह दरवाज़ा खोलता है और अपने पांचों बच्चों को देखता है। उसके चारों बच्चे रो रहे थे, बस उसका बड़ा बेटा नहीं रो रहा था। वह गुस्से के साथ उनके पास जाता है और अपना हाथ गुस्से से टेबल पर पटकता है। बच्चे चुप हो जाते हैं और अपनी प्यारी मासूम आंखों से उसे देखने लगते हैं।
वह दांत पीसकर कहता है, अंडस्को, पहले तो हर वक्त परेशान करते थे और जब से मम्मी आई है, तुम सबका ड्रामा स्टार्ट हो गया है। तुम सबको क्या लगता है, पापा को कुछ नहीं पता? पापा को अच्छे से पता है। आप सब ड्रामा में ऑस्कर जीतोगे। रोने का ड्रामा बंद करो और ये मक्कारी के आँसू हमें मत दिखाओ। चुपचाप जाकर नहा लो। सब अपने भाई को देखो, वह कैसे चुप है। कम से कम हमारा एक बेटा तो अच्छा निकला। ये बोलकर वह उन सबको देखता है और वो सब फिर से रोने लगते हैं, क्योंकि उन्हें लग रहा था कि राधिका आकर उन्हें बचा लेगी। लेकिन मेघांश को पता है कि राधिका की नींद कितनी ज़्यादा गहरी है, वह उठती ही नहीं। फिर मेघांश पांचों को उठाकर अपनी गोद में लेता है और उन्हें अपने कमरे में लेकर जाता है। वह राधिका के पास छोड़ देता है। सभी बच्चे ब्लैंकेट में लिपट जाते हैं। उसका छोटा बेटा राधिका के सीने पर अपना चेहरा रगड़ने लगाता है। राधिका आंखें बंद किए हुए ही अपने दुपट्टे को हटाकर बच्चों को अच्छे से अपने पास लेटा लेती है और उन्हें फीडिंग करवाने लगती है। उसके पीठ पर थपकी देती है। ये देखकर मेघांश को गुस्सा आता है, क्योंकि जब उसका समय था तो ऐसा नहीं करती थी और अब ऐसा कर रही है। बच्चों को पाकर उसे गुस्सा आता है और जलन होती है, इसलिए वह गुस्से के साथ गहरी सांस लेता है। इधर राधिका महसूस करती है कि उसके सारे बच्चे उसके शरीर से चिपके हुए हैं। वह सीधा होकर लेट जाती है और अपना हाथ इधर उधर रखती है तो उसे और बच्चे मिल जाते हैं। उन्हें अपने करीब खींचकर फीडिंग करवाने लगती है और बाकी तीन बच्चे लेट जाते हैं और अपनी बारी का इंतजार करने लगते हैं। योजक चिन्ह, योजक चिन्ह, योजक चिन्ह। जिसे देखकर मेघांश को फिर से गुस्सा आया। उसका मन किया कि वह इन सबको हटाकर फिर से राधिका के करीब चला जाए, लेकिन वह ऐसा नहीं कर सकता था। वह अपने ही बच्चों से कैसे जल सकता है, ये सोचकर वह खुद हैरान था। फिर भी उसे अपने ही बच्चों से जलन हो रही थी। इधर राधिका दोनों बच्चों को फीडिंग करवाने के बाद उन्हें हटा देती है और बाकी दोनों बच्चों को देखती है। वो आंखें खोलकर और हाथ बढ़ाते हुए धीमी आवाज में कह रहे थे, अंडस्को इधर आओ। बाकी दोनों बच्चे जल्दी आ जाते हैं और फीडिंग करने लगते हैं। राधिका मुस्कुराती है और आंखें बंद कर लेती है। उसे काफ़ी अच्छा लग रहा था। उसका सपना था कि वह सुबह उठे और अपने सारे बच्चों को अपने करीब पाए। फाइनली उसके सारे बच्चे उसके पास थे, ये सोचकर उसे काफ़ी अच्छा लगता है। वह मुस्कुराने लगती है। उसके चेहरे पर यह मुस्कान देखकर निराशा को गुस्सा आया। उसके लिए तो ये लड़की कभी नहीं मुस्कुराती थी। वह भी तो पहले उसके करीब आता था, तब ऐसा नहीं करती थी। अब ऐसा कर रही है, ये सोचकर वह पूरी तरह से जलभून जाता है। कुछ देर बाद बाकी दोनों बच्चे फिर से सो जाते हैं। चारों बच्चे सो चुके थे, लेकिन उसका बड़ा बेटा राधिका के करीब नहीं आता। राधिका उसे बुलाने लगती है, लेकिन वह नहीं आता। वह नीचे उतर जाता है और छोटे छोटे कदम बढ़ाते हुए वॉशरूम की तरफ बढ़ने लगता है।
इसे देखकर मेघांश उसे अपनी बाहों में उठा लेता है और कहता है, अंडस्को, तुम्हें ज़्यादा बहादुर बनने की ज़रूरत नहीं है। बुला रही है न, भूख लगी है न। ये बोलते हुए वह उसे बिस्तर पर छोड़ देता है और राधिका के पास भेज देता है। राधिका उसे पकड़ लेती है और उठकर बैठ जाती है और उसे भी फीडिंग करवाने लगती है। वह एक नज़र में रुद्रांश को देखता है और सोचता है कि वह सबसे बड़ा था। उसके अंदर भी एक ईगो था कि वह ऐसा नहीं कर सकता। क्या सोचेंगे मेरे बाकी भाई? बड़ा भाई होकर अभी भी फीडिंग कर रहा है, ये सोचते हुए वह राधिका को दूर हटाने लगता है। राधिका उसे देखती है। मेघांश समझ जाता है कि इसके दिल में क्या चल रहा है। वह जाकर उसे अपनी गोद में उठा लेता है और कहता है, अंडस्को, तुम छोटे हो, तुम सब ट्विंस हो, एक दो मिनट बाद होने से कुछ नहीं होता, चुपचाप पी लो, तुम्हें ज़्यादा ड्रामा करने की ज़रूरत नहीं है। वह चुप हो जाता है और राधिका के पास आकर बैठ जाता है। राधिका उसे प्यार से गले लगा लेती है। सभी बच्चे सो चुके थे, फिर वह भी दूध पीते हुए सो जाता है। राधिका उसे सुलाकर उठकर वॉशरूम चली जाती है। थोड़ी देर बाद तैयार होकर बाहर आती है और बाहर आकर वह अच्छे से सिंदूर लगाती है और चूड़ियां पहनती है। वह बाहर जाने लगती है तो मेघांश उसे पकड़कर बिस्तर पर बिठाते हुए कहता है, अंडस्को, सो जाओ, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। हमने पहले ही बता दिया है सेफ को कि वह खाना बना लेगा। ये बोलते हुए मेघांश उसे देखता है और राधिका उसे देखती है। मेघांश अभी भी वैसे ही हालत में है, उसकी कमर पर उसने टॉवल लपेट रखा है। राधिका गुस्से से कहती है, अंडस्को, आप कब से इतनी ज़्यादा बेशर्म बन चुके हो? हर वक्त तो परफेक्ट रहते हो, हर चीज़ परफेक्ट चाहिए और अब अपनी हालत देखो। उसकी बातें सुनकर मेघांश उसके होठों को चूमता है और कहता है, अंडस्को, तो क्या हुआ? हमारी मर्जी, हमारा जैसा मन चाहे हम वैसा ही करेंगे। ये बोलकर वह राधिका को देखता है। राधिका कहती है, अंडस्को, तो आपने अपनी दिल की बात सुननी शुरू कर दी है, अपने दिमाग की बातें छोड़ दी हैं। चलो, यह अच्छा है, कुछ तो अच्छा हुआ मेरे छोड़ जाने का, कुछ तो फायदा हुआ कि आप इतने बदल गए हो। देवदास क्यों नहीं बने अब तक? हमें लगा था आप देवदास बन जाओगे। बनना चाहिए तो हमें थोड़ा अच्छा लगता है, मेरे दिल को सुकून मिलता, पता चलता कितना प्यार करते हो आप। मेघांश उसे देखता है और कहता है, अंडस्को, नहीं, हम बने थे। हमें आप हर रात याद आते थे जब भी हम बिस्तर पर सोते थे। हमें याद आता था कैसे हम आपके साथ वह सब करते थे, आपके साथ फिजिकल होते थे। हमें तब मन करता था फिर से आपके साथ फिजिकल होने का, पर हम नहीं कर पाते थे। ये सुनकर राधिका उसे देखने लगती है और अपना हाथ उससे दूर कर लेती है। वह कहती है, अंडस्को, तो आपको बस यही चाहिए था, आपको बस इसे ही प्यार था, कभी एहसास नहीं हुआ इससे ज़्यादा। आपको बस यही चाहिए कि आप हमसे प्यार नहीं करते हो, मतलब अगर आपको हमारा बॉडी मिल जाए उसी से ही आप खुश हैं।
आपको कोई रूहानी मोहब्बत नहीं है हमसे। मेघांश उसे पकड़कर आईने के पास ले जाता है और उसके गर्दन पर सिर रखकर कहता है, अंडस्को, ज़रूरी है सब कुछ, हाँ, वह भी है और यह भी है। दोनों ही चीज़ें चाहिए, दोनों ही चीज़ों के बिना प्यार अधूरा है। जब हमें एक दूसरे को फील करते हैं तो हम एक दूसरे को और भी गहराई से महसूस करते हैं। इसलिए वह चीज़ भी काफ़ी ज़रूरी है, इसलिए उसमें कोई बुराई नहीं है। बोलकर वह राधिका के आँसू साफ करता है और उसके सिर को चूमता है। वह कहता है, अंडस्को, जब भी हम अकेले होते हैं, तब भी आपके बारे में याद आता था। पर हमने अभी तक आपको माफ़ नहीं किया, पर हमें समझ आ गया है कि हम आपके बिना नहीं रह सकते। हम आपको छोटी मोटी सजा देंगे, जैसे बच्चों को बोर्डिंग स्कूल में भेज देंगे उनके पाँच साल होने के साथ ही साथ। योजक चिन्ह योजक चिन्ह योजक चिन्ह। क्या होने वाला है इसके बाद? क्या चाहता है मेघांश राधिका से? क्या मेघांश जो बोल रहा था वह सच है? क्या मेघांश और राधिका अच्छे से एक दूसरे से प्यार कर पाएँगे? या फिर उनके बीच में कोई आ जाएगा? जानने के लिए पढ़ते रहिए। उद्धरण चिन्ह। सुबह का वक्त, मेघांश का कमरा। मेघांश की बातें सुनकर राधिका हैरानी से उसे देखने लगी और मन में सोचने लगी कि यह आदमी कितना बदल चुका है। अगर ऐसा ही होता रहा तो वह कैसे इसे छोड़कर अपने बच्चों को लेकर जा पाएगी? पर जाना बहुत ज़रूरी है। वह ऐसे माहौल में अपने बच्चों को नहीं रख सकती। वह नहीं चाहती कि उसका बच्चा उसके पापा जैसा बन जाए। वह चाहती है कि उसके सारे बच्चे उसके साथ रहें और एक नॉर्मल लाइफ जिएं। पर अगर वो अपने पापा के साथ रहते हैं तो ऐसा हो ही नहीं सकता। ये सोचते हुए राधिका मेघांश को देखकर कहती, अंडस्को, ठीक है, हम बच्चों के पास जा रहे हैं। बच्चों को शायद भूख लगी होगी, हम उनके लिए नाश्ता बनाते हैं। ये बोलकर जब वह जाने लगी तो मेघांश ने उसे पकड़कर उसके पीठ को सहलाते हुए कहा, अंडस्को, आप काफ़ी खूबसूरत लग रही हो। मन कर रहा है फिर से आपको लेकर बिस्तर पर चला जाऊं। राधिका गुस्से से उसे धक्का देते हुए बोली, अंडस्को, आप बहुत ही बदतमीज होते जा रहे हैं। आप नहीं सुधरने वाले, ये हमें अब समझ आ गया है। आपको तो बस यही करना है, आपको तो बस यही चाहिए। जब देखो तब यही करो। आपका न जाने क्या करें, पागल इंसान कहीं के। ये बोलते हुए वह गुस्से के साथ उसे दूर धक्का देती है और बाहर भाग जाती है। उसे देखकर मेघांश वॉशरूम चला जाता है फ्रेश होने के लिए। दूसरी तरफ सारे बच्चे बिस्तर पर बैठे हुए थे और अजीबो करीब बातें कर रहे थे। उनकी अजीबो करीब बातें सुनकर राधिका उनके करीब आती और कहती, अंडस्को, क्या बातें हो रही हैं बच्चा? ये सुनकर रुद्रांश उतरकर राधिका के करीब आने लगा तो छोटा वाला बेटा भागते हुए जाकर राधिका को गले लगा लेता है और वह गुस्से से बैठ जाता है नीचे। राधिका उसे प्यार से देखते हुए कहती, अंडस्को, क्या हुआ बच्चा, कैसी बात हो रही है? ये सुनकर वो मुस्कुराते हुए कहता है, अंडस्को, हम सोच रहे हैं कि हमें, आपको और पापा को सबको घूमने जाना चाहिए।
वह भी बहुत ही अच्छी जगह पर। चलिए ना, घूमने चलते हैं। उसकी बातें सुनकर राधिका उसे अच्छे से बिठाते हुए कहती, अंडरस्को, अभी नहीं, अभी आप सब अपने दिमाग से घूमने जाने के बारे में सारे ख्याल निकाल दो। अभी हम आपके लिए नाश्ता बनाने जा रहे हैं, अभी हम कहीं घूमने नहीं जा सकते। ये सुनकर वह बहुत उदास हो जाता है। उसका दिल जैसे टूट जाता है। उसने कितनी उम्मीद से राधिका से कहा था कि उसे घूमने जाना है, पर उसे पता नहीं था कि राधिका उसे मना कर देगी। वह अपनी आंसू भरी आंखों से टिमटिमाते हुए देखने लगता है, जिसे देखकर राधिका उसे गले लगाकर कहती है, अंडरस्को, बच्चा, हमने अभी मना किया है, इसका मतलब यह नहीं कि हम कभी नहीं जाएंगे। हम जरूर जाएंगे, पर अभी नहीं, अभी तो बहुत ज़्यादा काम है। ये बोलते हुए राधिका उसे गोद में उठा लेती और बाकी बच्चों को देखकर कहती, अंडरस्को, चलो सब नीचे चलो। ये बोलकर वो जाने लगती है। तो बाकी तीनों गुस्से से कहते हैं, अंडरस्को, मम्मी, आपने इसे गोद में लिया, हमें क्यों नहीं लिया, हमें भी गोद में लो। ये सुनकर राधिका उन्हें देखती है, पर उनकी हाइट बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी थी। वो काफ़ी जल्दी बड़े लग रहे थे। उसका छोटा बेटा ही थोड़ा सा छोटा था, वह नहीं ले पाएगी इन सबको अपने गोद में। ये सोचकर राधिका उदासी से कहती है, अंडरस्को, बच्चा, आप सब बड़े हो रहे हो, आपका भाई सबसे छोटा है, आप सब चलकर आओ, अगर गोद में आना है तो पापा को बुलाती हूँ ना, पापा आपको गोदी में लेंगे। ठीक है। ये बोलकर वह जाने लगती है। तो सारे बच्चे लाइन लगाकर उसके पीछे पीछे चलकर बाहर आ जाते हैं। दूसरी तरफ मेघांश अपनी ब्लैक शर्ट के बटन लगाते हुए आईने में खुद को देखता है। उसके आंखों में अभी भी वही गुस्सा और नफरत थी। उसकी नफरत और गुस्सा अभी शांत नहीं हुआ था, अभी भी अंगारे जल रहे थे उसके दिल में, बस वह दिखा नहीं रहा था। पहले की तरह अब उसने खुद पर काबू रखना सीख लिया है, इसलिए वह नहीं दिखा रहा है अपनी फीलिंग्स। मेघांश अपनी शर्ट के बटन लगाने के बाद पास से अपना बड़ा सा लॉन्ग ओवरकोट लेता है और उसे पहनते हुए बाहर आ जाता है। बाहर आकर देखता है कि उसके सारे बच्चे लाइन लगाकर और राधिका के पीछे खड़े थे और राधिका नाश्ता बनाने के लिए सब्जियां काट रही थी। राधिका ने आज पूरियां बनाई थीं, जिसकी खुशबू काफ़ी अच्छी थी। बच्चे भी इसे खाने के लिए एक्साइटेड थे और राधिका भी बहुत प्यार से अपने बच्चों के लिए खाना बना रही थी। कुछ देर बाद सारा खाना बनकर तैयार हो गया और राधिका सब लेकर टेबल पर रखती है। बच्चे भी लाइन लगाकर उसके पीछे पीछे चलने लगते हैं। बच्चों को ऐसा करता देखकर मेघांश निराश हो जाता है और वह जाकर चारों को एक साथ उठा लेता है और उन्हें डांटते हुए कहता है, अंडरस्को, मम्मी को परेशान मत करो, चुपचाप अपने अपने सीट पर जाकर बैठ जाओ। ये बोलते हुए वह खुद ही उन्हें सीट के पास ले जाकर एक एक करके बिठा देता है सबको और उसके बाद खुद राधिका के करीब आकर राधिका को कमर से पकड़ लेता है और उसकी पीठ को चूमने लगता है। काफ़ी देर तक उसकी पीठ को चूमने के बाद वह उसके पेट को पकड़कर अपना दबाव बनाते हुए कहता है, अंडरस्को, जल्दी से बच्चों को खाना खिलाकर कमरे में आ जाना।
मेघांश की बातें सुनकर वह गुस्से से कहती, अंडस्को, आपका तो बस यही रह गया है ना, आपका कोई काम नहीं है जो जाकर आप अपना काम करो, क्यों परेशान कर रहे हो हमें और बच्चों को, आप अपना काम करो। ये बोलते हुए वह बच्चों के पास चली जाती है और एक एक करके खाना खिलाने लगती है। मेघांश खड़ा खड़ा देख रहा था ये सब। उसे देखकर राधिका गुस्से से कहती, अंडस्को, बच्चों को भूख लगी है, आप क्यों नहीं खाना खिलाते इन्हें, हम दोनों मिलकर खिलाएंगे तो जल्दी हो जाएगा। मेघांश राधिका के करीब चला जाता और उसके पीछे खड़ा होकर कहता, अंडस्को, बच्चे बड़े हो चुके हैं, वो अपना खाना खुद खा सकते हैं, आप हमें खिलाओ, हमें ठीक से खाना खाना नहीं आता है। राधिका और ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और उसे दूर धक्का देते हुए कहती है, अंडस्को, आप क्यों ऐसा कर रहे हो, आप छोटे बच्चे नहीं हो क्या आप ऐसा करो, हद है। ये बोलकर गुस्से से वह मुंह फुला लेती है, जिसे देखकर मेघांश उसके खूबसूरत बालों में अपना हाथ लगाता है और उसके चेहरे को देखते हुए कहता है, अंडस्को, आप काफ़ी खूबसूरत लग रही हो आज। ये बोलकर मेघांश उसकी खूबसूरत फोटो को कैप्चर कर लेता है और पीछे हट जाता है। राधिका गुस्से से देखते हुए कहती है, अंडस्को, आपको नहीं लगता आप काफ़ी ज़्यादा ध्यान दे रहे हो हम पर? आपको इतना ज़्यादा हम पर ध्यान नहीं देना चाहिए, आपको आपके काम में फोकस करना चाहिए। उसकी बातें सुनकर मेघांश उसके गुलाबी रसीले होठों को देखता है और कहता है, अंडस्को, हम ध्यान नहीं दे पा रहे, बस ध्यान उस चीज़ पर ही जा रहा है जो हमें बार बार चाहिए। तलब लग चुकी है हमें आपकी, इसलिए भूल ही जाओ कि हम आपको जाने देंगे, छोड़ देंगे, नहीं, जाने देने वाले हैं आपको, पूरी तरीके से तलब लग चुकी है हमें। ये बोलते हुए वह बच्चों के पास चला जाता है और अपने बड़े बेटे को अपने गोद में बिठाकर उसे खाना खिलाने के लिए चम्मच उसके मुंह के पास लेकर जाता है, पर वह उसे धक्का देकर खुद चम्मच ले लेता है। तो मेघांश उसके हाथ से चम्मच छीन लेता है और उसे आंखें दिखाता है, तो वह चुप हो जाता है और सर नीचे कर लेता है। तो मेघांश उसे खुद खिलाने लगता है और कहता है, अंडस्को, मुंह क्यों नहीं खोल रहे हो? जिसे देखकर राधिका करीब आने लगती है, तो वह हाथ दिखाकर उसे रोक देता है और अपने बेटे के चिन्ह को पकड़कर उसके चेहरे को ऊपर करके कहता है, अंडस्को, क्या हुआ आपको? वह कुछ नहीं कहता, क्योंकि उसे लगा कि कोई जरूरी नहीं है ऐसी बात करना, इसलिए वह कुछ कहता ही नहीं। मेघांश समझ जाता है कि उसका बेटा क्यों नहीं कुछ कह रहा है, क्योंकि उसे जरूरी नहीं लगता जवाब देना। तो वह जबरदस्ती से मुंह खोलता है और उसके मुंह में खाना भर देता है और कहता है, अंडस्को, चुपचाप खाओ, ज्यादा बाप बनने की कोशिश मत करो। ये सुनकर वह गुस्से से उसे देखता है। मेघांश भी उसे देखता है। वह गुस्से से चबाने लगता है। उसके दोनों गाल फूले हुए थे और वह काफी क्यूट लग रहा था। उसकी प्यारी मासूम आंखें खतरनाक भी नहीं लग रही थी। मेघांश उसके सर पर हाथ फेरता है और कहता है, अंडस्को, गुड बॉय, ऐसे ही खाते रहो। कहकर एक और बाइट लेता है और उसके मुंह के पास पकड़ता है। वह मुंह खोलता है और वह उसके मुंह में खाना डालता है।
वह खा लेता है। ये देखकर राधिका अपने बाकी बच्चों के पास जाती है और एक एक करके चारों को खिलाती है। उसके बाद वह खुद खाने के लिए बैठती है, पर तभी उसके बच्चे गोद से उतरकर उसके करीब आ जाते हैं और कहते हैं, अंडस्को, अब हमारी बारी है, हमें भी खाना खिलाओ। राधिका हैरानी से देखती है और कहती है, अंडस्को, तुम बच्चे नहीं हो, तुम बड़े हो चुके हो, तुम खुद खा सकते हो। ये सुनकर वो राधिका को गुस्से से देखते हैं। राधिका थोड़ी डर जाती है और जल्दी से चम्मच उठाकर खाने में रखने वाली थी कि मेघांश चम्मच छीनकर फेंक देता है और कहता है, अंडस्को, हाथों से खिलाओ। राधिका गुस्से से देखती है, फिर गहरी सांस लेकर उन्हें हाथों से खिलाने लगती है। राधिका अपने हाथों से खाना खिलाती है और उसके बाद खुद खाने बैठती है और धीरे धीरे खाना खाने लगती है। सारे बच्चे और मेघांश उसे ध्यान से देख रहे होते हैं जैसे कि वह कोई बड़ा काम कर रही हो। सारे बच्चों और मेघांश की नज़र खुद पर महसूस करके राधिका जैसे खाना खा ही नहीं पा रही थी। वह काफ़ी मुश्किलों से खाना खाती है और उसके बाद गुस्से के साथ उन सबको देखती है और कहती है, अंडस्को, यह क्या हो रहा है, ऐसे क्यों देख रहे हो? उसकी बातें सुनकर मेघांश गुस्से से कहता है, अंडस्को, हाँ तो खाना खाओ चुपचाप। बच्चे भी वैसे ही कहते हैं, अंडस्को, खाना खाओ चुपचाप। उन सबको ऐसे कहते देखकर राधिका हैरानी से अपने बच्चों और मेघांश को देखती है। बहुत डरते हुए खाना खा लेती है। उसके खाना खाने के बाद मेघांश उसे लेकर बाहर चला जाता है और बच्चे भी उनके पीछे पीछे लाइन लगाकर आ जाते हैं। तभी राधिका का फोन बजता है। वह देखती है तो बेला का कॉल था। इतने सालों में बस बेला को ही उसके बारे में पता था, बाकी उसके माँ बाप को भी उसके बारे में पता नहीं था। वह बेला का कॉल उठा लेती है। दूसरी तरफ से बेला कहती है, अंडस्को दीदी, आज मैं ऑस्ट्रेलिया से इंडिया आ रही हूँ। ये सुनकर राधिका हैरान होती है और हैरानी से कहती है, अंडस्को, पर इतनी जल्दी क्यों? तुझे तो वहाँ पर जॉब अभी कंटिन्यू करना था ना, क्या इंडिया आकर जॉब करेगी? ये सुनकर बेला कहती है, अंडस्को, हाँ तुम फ्रिक मत करो, मैं सही सलामत आ जाऊंगी, वैसे भी मैं निकल चुकी हूँ। ये बोलते हुए वह अपना सामान लेकर एयरपोर्ट चली जाती है और अपनी फ्लाइट में बैठ जाती है। पर उसे नहीं पता था कि आज पूरी तरीके से उसकी ज़िंदगी बदलने वाली है। वह अपनी सीट पर बैठने के बाद विंडो को देखती है। उसे विंडो सीट मिली थी जो उसे काफ़ी पसंद थी। तभी अचानक उसे कान में किसी की रौबदार आवाज़ आती है, अंडस्को, यह मेरी सीट है, उठ जाओ यहाँ से। वह काफ़ी बदतमीजी से कहता है। ये सुनकर बेला अपने चेहरे को उठाकर ऊपर देखती है और हैरान हो जाती है। सामने वाला इंसान भी हैरान हो जाता है। उसे देखकर काफ़ी सालों बाद वो दोनों मिल रहे थे। आक्रोश को देखकर वह अपने चेहरे को दूसरी साइड फेर लेती है।
और विंडो के पास अपने चेहरे को घुमा लेती है, क्योंकि उसे इस इंसान से बात नहीं करनी थी। उसे ऐसा करता देखकर आक्रोश और भी ज़्यादा गुस्से से कहता है, अंडस्को, क्या तुम्हें सुनाई नहीं देता? क्या तुम हिल नहीं सकती हो? हमने बोला ना ये हमारी सीट है, अभी हमें बैठने दो यहाँ पर, उठ जाओ। ये सुनकर वह गुस्से से कहती है, अंडस्को, नहीं, ये हमारी सीट है। देखिए, ये बोलकर वह सीट नंबर देखती है। विंडो सीट उसकी नहीं थी, उसके पास वाला सीट उसकी थी। ये देखकर वह हैरान हो जाती है और उसके हैरान हुए चेहरे को देखकर आक्रोश मुस्कुराता है। बेला को न चाहते हुए भी उठना पड़ता है। वह उठकर अपने वाले सीट पर बैठ जाती है और आक्रोश विंडो सीट के पास बैठ जाता है। ये देखकर वह गुस्से के साथ मुंह फेर लेती है और अपना फ़ोन निकालकर फ़ोन चलाने लगती है। तभी उसके फ़ोन में मैसेज आता है। वह मैसेज देखती है तो किसी ने उसे I love you कहा था। वह उसे इग्नोर कर देती है पर काफ़ी सारे मैसेज आते रहते हैं। इतने सारे मैसेज देखकर वह थोड़ी घबरा जाती है और फ़ोन को ऑफ करके साइड में रख देती है। दूसरी तरफ आक्रोश उसे ही देख रहा था। उसके फ़ोन को देखकर वह काफ़ी ज़्यादा गुस्से से ताना मारते हुए कहता है, अंडस्को, लड़कियों की फितरत यही होती है, एक को छोड़कर दूसरे के पास जाना, तुम भी कोई। ये बोलकर वह चुप हो जाता है। उसकी बातें सुनकर बेला को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है और वह उठकर जाने लगती है। आक्रोश उसे खींचकर बिठा देता है और अपने फ़ोन को देखने लगता है। उसकी बात सुनकर गुस्से के साथ बेला उसे देखती है और कहती है, अंडस्को, जो कह रहे हो उसे पूरा करो, ज़्यादा घमंड दिखाने की ज़रूरत नहीं है। वैसे भी जो खुद इधर उधर मुंह मारता है वह तो दूसरों को भी रहेगा ही ना। उसकी बातें सुनकर आक्रोश को गुस्सा आता है और कहता है, अंडस्को, अगर एक और बात कही ना, यहीं पर उठाकर बाहर फेंक दूंगा। और ऐसा कर सकते हैं हम, ये बात तुमसे अच्छा कोई और जान ही नहीं सकता है कि हम क्या अच्छे से कर सकते हैं और क्या बुरे से कर सकते हैं। बेला गुस्से से उसे देखती है और चेहरे को दूसरी साइड कर लेती है। उसे ऐसा करते देखकर आक्रोश भी काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और एक गहरी सांस लेकर अपना फ़ोन निकालकर कुछ करने लगता है। वह बेला का फ़ोन छीन लेता है और उसके मैसेज का रिप्लाई देते हुए कहता है, अंडस्को, तुम जैसे घटिया लड़कों को मैं जानती हूँ, दूर रहो मुझसे। उसने ये मैसेज टाइप करके भेज दिया। ये देखकर बेला गुस्सा हो जाती है। क्या होने वाला है इसके बाद? क्यों ऐसा हो रहा है बेला के साथ? क्या कभी बेला और आक्रोश एक दूसरे को प्यार कर पाएंगे? और क्या हुआ है इतने सालों में उन दोनों के बीच में कि वे दोनों इस कदर नफरत करते हैं एक दूसरे से? और क्या राधिका और मेघांश अपने बच्चों के साथ नई शुरुआत करेंगे, या फिर मेघांश का अतीत फिर से उन दोनों के बीच में आ जाएगा?
जानने के लिए पढ़ते रहिए। आक्रोश अभी भी गुस्से से बेला को देख रहा था और बेला भी उसे देख रही थी। बेला ने अपने आंसू साफ किए और दूसरी साइड मुंह फेर लिया। उसे देखकर आक्रोश ने अपनी जेब से एक पायल निकालकर उसके गोद में फेंका और कहा, अंडस्को, ये किसका है, पता नहीं गिर गया था। ये सुनकर बेला उसे देखने लगी और अगले ही पल काफी खुश हो गई। उसने कहा, अंडस्को, तो ये तुम्हारे पास था, तुमने मुझे बताया क्यों नहीं? गुस्से से आक्रोश बोला, अंडस्को, ये बेकार चीज पता नहीं हमने क्यों रख लिया। हमें ये बेकार चीज रखना ही नहीं चाहिए था। कितना ज्यादा बेकार चीज है ये। बेला उसकी बातों का बुरा नहीं मानते हुए बोली, अंडस्को, थैंक यू, यह मुझे पापा ने बचपन में दिया था। यह पायल मुझे बहुत पसंद है, मैं इसे खोना नहीं चाहती हूँ। थैंक यू, तुमने पहली बार कोई अच्छा काम किया है। ये सुनकर आक्रोश ने एक झटके में उसके हाथ से पायल छीन ली और उसे अपनी जेब में रखते हुए कहा, underscore, I am no good, I am a bad boy. ये बोलकर उसने दूसरी साइड मुंह कर लिया। उसे देखकर बेला ने उसका बाह पकड़ लिया और कहा, अंडस्को, प्लीज उसे दे दो, वह जान है मेरी, प्लीज दे दो ना। ये सुनकर आक्रोश दांत पीसकर बोला, अंडस्को, हम बुरे हैं, हम नहीं दे सकते हैं ये तुम्हें, और अगर ये तुम्हें चाहिए तो सबके सामने मुझे किस करो, वह भी डीप पैशनेट किस। बेला गुस्से में बोल पड़ी, अंडस्को, जब देखो तुम्हारा बस यही है, जहां देखो वहां शुरू हो जाते हो। बिल्कुल भी मैं ऐसा नहीं करने वाली हूँ। तुम क्या मुझे अपनी प्राइवेट प्रॉपर्टी समझते हो? जो चाहे वह करने बोलोगे और मैं करूँगी। मैं ऐसा बिल्कुल नहीं करने वाली। तुम चुपचाप यहाँ से चले जाओ, मुझे तुम्हारी कोई भी बात नहीं सुननी है। मुझे मेरा काम करना है, सो यहाँ से चले जाओ। ये बोलकर उसने गुस्से के साथ अपने आंसू साफ किए। उसे ऐसा करते देखकर आक्रोश भी गुस्सा हो गया और बोला, अंडस्को, ठीक है, तुम्हें नहीं चाहिए ना, हम नहीं जाएंगे, हम तो फेंक देंगे इसे। ये देखो, अगर तुमने हमें अभी किस नहीं किया तो हम इसे बहुत आराम से फेंक देंगे। बोलते हुए उसने गहरी गहरी सांस लेने लगा और विंडो ओपन करके अपने हाथ को बाहर बढ़ा दिया। बेला डर गई और डर के मारे उसे गले लगा लिया और उसके हाथ को पीछे खींचते हुए बोली, अंडस्को, ठीक है ठीक है, मैं करती हूँ। ये सुनकर आक्रोश के चेहरे पर हल्की मुस्कान आ गई। वह अच्छे से बैठ गया और बोला, अंडस्को, ठीक है, पहले किस करो, उसके बाद ही यह वापस मिलेगी। बेला ने गहरी सांस लेकर उसके करीब आकर उसके गाल को चूम लिया और कहा, अंडस्को, अब दे दो। आक्रोश बोला, अंडस्को, यहाँ पर नहीं, यहाँ पर किस करो। ये सुनकर बेला हैरानी से उसकी ओर देखते हुए बोली, अंडस्को, वहां पर कैसे? क्या पागल हो चुके हो? आक्रोश ने दांत पीसकर कहा, अंडस्को, नहीं, चुपचाप करो। ये बोलकर उसने अपनी शर्ट के तीन बटन खोल दिए और उसके चमकदार मस्कुलर चेस्ट दिखने लगा। बेला ने गहरी सांस लेकर नीचे झुकते हुए अपने होठों को आगे बढ़ाया, पर कुछ सोचकर पीछे हो गई। तब आक्रोश ने उसके बालों को पकड़कर उसके चेहरे को अपने सीने पर कर लिया और न चाहते हुए भी उसे पैशनेट किस करना पड़ा।
इधर उसके ऐसा करने पर आक्रोश के सर से पसीना गिरने लगा। वह पसीने से भीग चुका था। उसे काफ़ी ज़्यादा गर्मी लग रही थी और हट फील हो रहा था। वह गहरी सांस लेकर उसके बालों को पकड़कर उसके चेहरे को ऊपर उठाकर उसके होठों को चूम लिया। काफ़ी देर तक उसके होठों को चूमने के बाद वह उसे छोड़ने की कोशिश करने लगा। बेला गुस्से के साथ उसे देखती और टिश्यू पेपर से अपने होठों को साफ करती। उसे ऐसा करते देखकर आक्रोश फिर से उसके बालों को पकड़कर उसे किस करते हुए कहता, अंडरस्को, हमारे होठों को अपने होठों से हटाने की कोशिश मत करना, वरना हमसे बुरा कोई नहीं होने वाला है, समझी? ये बोलते हुए वह गुस्से के साथ उसे देखता है। बेला डर जाती है और आंसू साफ करके गहरी गहरी सांस लेते हुए अपनी सीट पर बैठ जाती है। आक्रोश अचानक से उसका सीरियल उतारकर उसे अपने गोद में बिठा लेता है और कहता है, अंडरस्को, ऐसे बैठो, ज़्यादा बेटर है। ये सुनकर वह गुस्से से कहती है, अंडरस्को, प्लीज़ बंद करो ये करना, सब देख रहे हैं, सब क्या सोचेंगे, ये तुम्हारा प्राइवेट जेट नहीं है। ये बोलकर वह आसपास देखने लगती है और हैरान हो जाती है। पूरा खाली था, एक भी एयर होस्टेस नहीं था, वहाँ कोई नहीं था। उसे देखकर वह हैरान हो जाती है और आक्रोश को देखकर कहती है, अंडरस्को, सब कहाँ गए? इतने लोग थे, वह सब कहाँ गए? वह सब क्यों नहीं दिख रहे हैं? तुमने क्या किया? आक्रोश विंडो के बाहर देखते हुए कहता है, अंडरस्को, हम कुछ भी कर सकते हैं। उसकी बातों से ही समझ आती है कि उसने कुछ किया है। वह गुस्से के साथ एक गहरी सांस लेती है और उसे देखती है। उसे थोड़ा थोड़ा समझ भी आ रहा है कि यह मौके का फ़ायदा लेना चाहता है, इसलिए सबको निकाल दिया है, पर वह ऐसे इसे अपना फ़ायदा उठाने नहीं दे सकती है। वह उसके गोद से उठने की कोशिश करते हुए कहती है, अंडरस्को, छोड़ो। आक्रोश उसे नहीं छोड़ता, उल्टा एकदम से उसे अपनी तरफ कर लेता है और उसके पैरों को पकड़ लेता है और उसके सीने को चूमने लगता है। वह हैरान हो जाती है और उसे दूर हटाते हुए कहती है, अंडरस्को, यह क्या बदतमीजी है, यह क्या कर रहे हो, छोड़ो, ये सब करना बंद करो। उसकी बातें सुनकर आक्रोश उसके गर्दन को चूमते हुए कहता है, अंडरस्को, नहीं करूंगा। तुम्हें क्या लगता है तुम भाग जाओगी मुझे छोड़कर? इतना आसान है मुझे छोड़कर भागना? आए भी एक साथ तो जाएंगे भी एक साथ, और तुम सिर्फ और सिर्फ मेरी हो, तो मुझसे दूर जाने की कोशिश भी मत करना। न जाने कैसे तुम्हारे दिमाग में मुझसे दूर जाने का ख्याल आ गया। ये सोचकर ही काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा है मुझे। तुम मुझसे दूर जाने का ख्याल अपने दिमाग से निकाल दो। ये बोलकर वह गुस्से के साथ उसे देखता है। बेला अब शांत हो जाती है क्योंकि उसे पता था कि यह लड़का कितना ज़्यादा गुस्सैल और जिद्दी है। ये कुछ भी कर सकता है अपने गुस्से के चलते, और यह चीज़ भी अपने गुस्से के चलते ही कर रहा है। न जाने इसके अंदर इतना गुस्सा आता कहाँ से है, हर वक्त गुस्से में ही रहता है, कभी हंसते हुए नहीं देखा। ये सोचकर बेला चुपचाप उसके गोद में बैठ जाती है। उसे काफ़ी अनकंफर्टेबल फील हो रहा था ऐसे बैठकर। इधर आक्रोश बार बार अपने पसीने को साफ करता है और उसे देखते हुए कहता है, underscore, I can't control myself anymore.
ये बोलता है, वह उसकी गोरे गोरे सफ़ेद टांगों पर हाथ फेरता है और उसकी फ्रॉक को ऊपर कर देता है और उसके कपड़ों को उतारने की कोशिश करते हुए कहता है, अंडरस्को, यहाँ पर कोई नहीं है, घबराने की भी कोई ज़रूरत नहीं। और यह चीज़ हम पहले भी कर चुके हैं, तो और भी ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं। ये सुनकर बेला गुस्से से कहती है, अंडरस्को, नहीं, प्लीज़ छोड़ो, ऐसा मत करो, नहीं करना ये सब, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है अभी यहाँ पर, ये बेडरूम नहीं है तुम्हारा, तुम क्यों नहीं समझते, जब देखो तब जिद करते रहते हो, इतना जिद्दी होना अच्छा नहीं है, जिद करना बंद करो, मुझे परेशान करना भी बंद करो, इतना ज़्यादा परेशान तुम कैसे मुझे कर सकते हो, प्लीज़ मुझे परेशान करना बंद करो, अच्छा नहीं लग रहा है मुझे यहाँ पर। ये सुनकर आक्रोश अपना बेल्ट खोल लेता है और अच्छे से बैठ जाता है, पर हमसे कंट्रोल नहीं होने वाला है। ये बोलने के साथ ही साथ वह उसके कमर से पकड़ लेता है और उसकी खूबसूरत चेहरे को देखते हुए उसके होठों को अपने होठों पर भर लेता है। बेला की आंखें बड़ी बड़ी हो जाती हैं क्योंकि उसने उसके होठों को काट लिया था। वह उसे दूर हटाती है और कहती है, अंडरस्को, आक्रोश, यह क्या कर रहे हो, बंद करो ये करना। आक्रोश कुछ नहीं कहता, वह उसे छोड़ देता है और वह खुद को ठीक करके अपनी सीट पर बैठ जाती है। आक्रोश भी विंडो के बाहर देखने लगता है। इधर उसे थोड़ा अनकंफर्टेबल फील होता है, तो वह आक्रोश का हाथ पकड़ लेती और कहती है, अंडरस्को, प्लीज, क्या मुझे बैठने दोगे विंडो सीट पर? ये सुनकर आक्रोश गुस्से से कहता है, अंडरस्को, इसलिए तो गोद में बिठाया था क्योंकि हमें भी यहाँ पर ही बैठना है, तुम्हें भी, इससे अच्छा एक साथ ही बैठे। यशवंतपुर गुस्सा हो जाती है और कहती है, अंडरस्को, इतने सारे सीट खाली हैं, मैं किसी भी सीट पर जाकर बैठ रही हूँ। ये बोलकर वह उठकर जाने लगती है, पर आक्रोश उसे फिर से अपनी गोद में बिठा लेता है और उसके और खुद के ऊपर सीट बेल्ट लगा लेता है। अपने हाथों को उसके कपड़ों के अंदर डालकर उसके पेट को सहलाते हुए कहता है, अंडरस्को, चुपचाप ऐसे ही बैठे रहो। अब बेला परेशान हो जाती है, उसे समझ नहीं आता कि वह क्या करे। ये गुस्सा लड़का बिल्कुल भी सुधरने वाला नहीं है, जब जो मर्जी वही करता रहता है। इतने सालों में वह इतना जान चुकी है कि इसे गुस्सा करने के सिवाय और कुछ नहीं आता, बस जब देखो तब गुस्सा ही करता है। यहाँ तक कि अगर वह किसी लड़की से बात कर ले फिर भी इसे जलन होती है, गुस्सा आ जाता है। लड़की तो बहुत दूर की बात, ये तो लड़कियों को भी नहीं छोड़ता है और कभी कहता भी नहीं है कि मुझे तुमसे प्यार है। बस प्यार का इजहार नहीं करना है, पर प्यार वाली सारी चीजें करना है। ये सोचकर वह गुस्से के साथ आक्रोश को देखती है और दांत पीस लेती है, क्योंकि वह चाहती है कि आक्रोश खुद से प्यार का इजहार करे। वह एक लड़की है, वह कैसे खुद से प्रपोज कर सकती है? इस बात का सबसे ज़्यादा गुस्सा था उसे कि यह अभी तक उसे प्रपोज नहीं कर रहा है।
आक्रोश को लगा वह हट हो जाएगी, इसलिए वह चाहता है कि यह लड़की प्यार का इजहार पहले करे, ताकि जब भी उन दोनों में झगड़ा हो तो वही ताना दे पाए, अंडस्को, तुम ही मेरे पीछे पड़े हुए थे, तुमने ही जबरदस्ती प्रपोज किया। आक्रोश के दिमाग में ये चल रहा था। उन दोनों के ही दिमाग में अजीबो गरीब बातें चल रही थीं। तभी अचानक फ्लाइट टेक ऑफ करती है, जिसे देखकर वह चैन की सांस लेती है और कहती है, अंडस्को, चलो फाइनली पागल लड़की कहीं की। ये बोलकर वह उसकी गोद से उठने की कोशिश करती है पर आक्रोश उसे छोड़ता नहीं। वह सीट बेल्ट खोलता है और उसे अपने कंधे पर उठा लेता है और बाहर आ जाता है। बाहर आकर देखता है कि आसपास काफ़ी भीड़ है पर सारे बॉडीगार्ड उन सबको रोक रहे थे। आक्रोश आराम से उसे लेकर अपनी गाड़ी में बैठ जाता है और वहां से निकल पड़ता है। गाड़ी में बैठकर आक्रोश पार्टीशन ऑन कर देता है और उसे अजीब तरीके से अपनी गोद में बिठाकर उसके गोरे गोरे थाइज पर अपना हाथ रखकर उसे धीरे धीरे प्रेस करता है और सहलाता है। ये सब महसूस करके वह गुस्से से उसके हाथ को पकड़ लेती है और कहती है, अंडस्को, यह क्या कर रहे हो? ऐसा करना बंद करो, तुम मेरे बॉयफ्रेंड नहीं हो जो ऐसा करोगे। ये सुनकर वह दांत पीस कर कहता है, अंडस्को, तो हमने कब मना किया तुम्हें? हमें प्रपोज करके हमें बॉयफ्रेंड बना लो। ये सुनकर वह गुस्से से कहती है, अंडस्को, पर लड़कियां प्रपोज नहीं करती, लड़के प्रपोज करते हैं। तुम्हें कहना चाहिए, मैं क्यों करूं? मैं एक लड़की हूं, मैं ऐसा बिल्कुल करने नहीं वाली हूं। आक्रोश को काफ़ी गुस्सा आता है और वह गुस्से से कहता है, अंडस्को, ठीक है, तो फिर ऐसे ही रहो, ऐसे ही, क्योंकि हमसे उम्मीद मत लगाओ कि हम तुम्हें प्रपोज करेंगे, हम बिल्कुल नहीं करेंगे, पर बॉयफ्रेंड वाली सारी चीज़ें कर लेंगे और हस्बैंड वाली भी आराम से कर लेंगे और तुम रो भी नहीं पाओगी। बेला गुस्से से कहती है, अंडस्को, प्लीज़ अपनी यह उल्टी सीधी बातें कहना बंद करो, पागल कहीं के। वह दोनों अभी भी झगड़ा कर रहे थे। उन दोनों के झगड़ा करने की आवाज़ ड्राइवर के कान तक आ रही थी। सामने बैठा आक्रोश का असिस्टेंट गहरी सांस लेकर अपनी जेब से चॉकलेट निकाल कर खाते हुए कहता है, अंडस्को, ये सर ऐसे ही हैं, जब देखो तब गुस्सा करते रहते हैं, पता नहीं इतना गुस्सा कहाँ से आता है। इनके माता पिता ने आक्रोश नाम बिल्कुल सही रखा है, नाम की तरह हर वक्त गुस्सा और गुस्सा। ये सुनकर ड्राइवर कहता है, अंडस्को, हाँ सही कहा तुमने, हर वक्त गुस्सा करते रहते हैं और मैडम से प्यार करते हैं पर इजहार नहीं करेंगे। इन्हें लगता है मैडम अपने घुटनों पर बैठकर प्यार का इजहार करेगी। इतने साल हो गए पर अभी तक उन दोनों ने एक दूसरे से अच्छे से बात नहीं की, जब देखो तब झगड़ा करते हैं। दूसरी तरफ आक्रोश गुस्से से उसे देखता है और मुंह फेर लेता है। कुछ ही देर में एक बड़े से पैलेस के बाहर गाड़ी आकर रुकती है। यह आक्रोश का पैलेस था जो उसने बनवाया है। उसने किसी का सहारा नहीं लिया, जो भी किया उसने अपने दम पर किया। सारे खर्च भी उसने खुद ही उठाए थे, क्योंकि वह भी किसी के टुकड़े पर नहीं पलना चाहता था। मेघांश की तरह सब कुछ किया है, वह भी अपने मेहनत से ही सब कुछ किया है।
आक्रोश के साथ गाड़ी में बैठी बेला भी बैठी रहती है, क्योंकि उसे लग रहा था आक्रोश जाकर दरवाज़ा खोलेगा उसके लिए, पर कुछ देर बाद उसे समझ आता है कि यह उसका इंतजार कर रहा है। वो अपने मन में सोचती है, अंडरस्को, इस लड़के को लड़कों वाला नहीं, लड़कियों वाला काम करना चाहिए। इसे तो लड़की ही होना चाहिए। एक लड़की में भी इतना ईगो नहीं होता जितना इसमें है। शायद गलती से इसे लड़का बना दिया लड़की बनाने की जगह। ये सोचते हुए वह गुस्से के साथ दरवाज़ा खोलती है और बाहर आकर दूसरे साइड का दरवाज़ा खोलकर खड़ी हो जाती है। आक्रोश गुस्से से उसे देखता है और दांत पीसकर कहता है, अंडरस्को, मेरा हाथ कौन तुम्हारा बाप पकड़ेगा? बेला गुस्से से उसे देखती है और उसका हाथ पकड़ लेती है। वह बाहर आता है। बेला हाथ छुड़ाने की कोशिश करती है पर वह छोड़ता ही नहीं। वह बेला का हाथ पकड़कर उसे अपने कंधे पर उठा लेता है और उसे लेकर पैलेस के अंदर चला जाता है। तो क्या होने वाला है इसके बाद? क्या बेला और आक्रोश एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं? क्या कभी आक्रोश अपने प्यार का इजहार करेगा? और क्या होगा जब राधिका को बेला और आक्रोश के रिश्ते के बारे में पता चलेगा? क्या मेघांश को बेला और आक्रोश के रिश्ते के बारे में पता है? जानने के लिए पढ़ते रहिए। उद्धरण चिन्ह। आक्रोश का कमरा। आक्रोश बेला को अंदर लाया और गुस्से के साथ उसे देखा, फिर वॉशरूम चला गया। बेला भी उठकर गुस्से के साथ बाहर चली गई। बाहर जाकर वह गेट खोलने की कोशिश करने लगी क्योंकि उसे यहाँ नहीं रहना था। वह यहाँ से जाना चाहती थी, इसलिए वह बड़े गेट को खोलने की कोशिश करने लगी पर गेट खुला ही नहीं। ये देखकर उसे काफ़ी गुस्सा आया और वह गुस्से के साथ अपने पैरों को पटकते हुए बोली, अंडरस्को, ये गेट खुल क्यों नहीं रहा है? इसे कैसे खोलते हैं? उसने ऐसा कहा ही था कि उसे अपनी कमर पर हाथ महसूस हुआ। उसने पीछे मुड़कर देखा तो आक्रोश खड़ा था। उसने कुछ नहीं पहना था, बस एक सफ़ेद चादर लपेटी हुई थी। ये देखकर उसने आंखें बंद कर ली और बोली, अंडरस्को, क्या तुम पागल हो चुके हो? ये सब करना बंद करो, बेशर्म कहीं के। अपना अंग प्रदर्शन करने का बहुत शौक है ना तुम्हें? वह गुस्से के साथ उसे दूर हटाने की कोशिश करने लगी पर आक्रोश ने उसे अपने कंधे पर उठाया और सिगार के कश भरते हुए आगे बढ़ गया। उसे लेकर वह अपने अंधेरे कमरे में आया। उसके बाद दरवाज़ा अपने पैरों से बंद करके उसे बिस्तर पर फेंका और उसके ऊपर जाकर उसकी शर्ट को खींचकर निकाल दिया। फिर उसकी फ्रॉक को फाड़ दिया और उसके बाकी कपड़े भी उतार दिए। फिर वह बोला, अंडरस्को, तुम्हें पता है तुम कितनी खूबसूरत हो? बेला गुस्से से उसे रोकने की कोशिश करने लगी, पर आक्रोश ने उसकी बातें अनसुनी कर दी। उसने उसके खूबसूरत पैरों को चूमना शुरू किया और फिर उसके थाइस को चूमने लगा। काफी देर तक चूमने के बाद आक्रोश ने मदहोशी भरी आवाज में कहा, underscore, you are so delicious. बोलते हुए उसने उसके एक पैर को अपने कंधे पर रखा और उसके चेहरे को अजीब तरीके से देखने लगा। बेला को लगा कि वह फिर से उसके साथ फिजिकल होने वाला है। वह दोनों एक बार फिजिकल हुए थे और वह उसे दिन को कभी नहीं भूल सकती थी। कितना दर्दनाक था वह दिन और वह भी होश में नहीं थी।
सोचते हुए वह आक्रोश को देख रही थी और आक्रोश उसे देख रहा था। अगले ही पल आक्रोश ने उसके खूबसूरत पैरों को चूमते हुए उसकी थाइज तक पहुंचा और उसके बाद उसके पेट से होते हुए उसके सीने को काफी देर तक चूमा। वह उसके सीने को सिर्फ चूम नहीं रहा था, बल्कि पूरी तरह से अपने हाथों से मसल रहा था। काफी देर तक मसलने के बाद उसने उसके बदन को देखा, जो पूरी तरह से लाल हो चुका था। ये देखकर वह मुस्कुराया और उसे अपने ऊपर करके कहा, अंडरस्को, अब तुम भी ऐसा ही करो मेरे पूरे बदन के साथ। जब तक मैं रुकने को ना बोलूं, तुम रुकना मत। ये सुनकर बेला को काफी गुस्सा आया, पर वह क्या ही कर सकती थी। वह उसके सिक्स पैक एब्स पर चूमने के लिए अपने होंठ रखने वाली थी कि उसने उसके बालों को पकड़कर अपनी एक टांग को उसके कंधे पर रख दिया और कहा, अंडरस्को, पहले किस करो, बुरी तरह से किस करो। ये सुनकर बेला को काफी गुस्सा आया और उसने एक गहरी सांस लेकर आंखें बंद की और उसके थाइज पर अपने होंठ रखे। धीरे धीरे वह ऐसा करने लगी। उसे ऐसा करते देख आक्रोश अजीब तरीके से मुस्कुराया और उसके बालों को और भी मजबूती से पकड़ लिया। उसके चेहरे को ऊपर करके अपने होंठों पर उसका होंठ रखा और धीरे धीरे उसे चूमना शुरू किया। काफी देर तक उसे ऐसे ही चूमने के बाद उसने उसे अपने ऊपर उठा लिया और उसके पीठ को सहलाते हुए उसके अंदर एंटर किया। बेला के मुंह से एक हल्की आह निकल गई और वह बेला कमर को पकड़कर हिलाने लगा। काफी देर तक ऐसा करने के बाद उसने बेला को अपने नीचे कर लिया और पागलों की तरह उसके पूरे बदन को चूमते हुए उसके दोनों हाथों को पकड़ लिया और बहुत ही जोर से मूव करने लगा। बेला आह भर रही थी, उसकी सिसकियां कमरे में गूंज रही थी। बेला आंसू साफ करते हुए उसके पेट को सहलाने लगी और अपने नाखूनों से बीच बीच में खरोंचने लगी। एक्साइटमेंट के कारण वो दोनों ही काफी ज्यादा एक्साइटेड थे। काफी देर तक वो दोनों ऐसे ही एक दूसरे में खोए रहे। आक्रोश का जैसे मन ही नहीं भर रहा था। वह बुरी तरह से उसे पेनिट्रेट कर रहा था, कभी चूम रहा था, कभी काट रहा था, नोच रहा था और पागलों की तरह मूव कर रहा था। बेला को अच्छा नहीं लग रहा था, उसे काफी दर्द हो रहा था। वह दर्द के साथ उसे अपने ऊपर से हटाते हुए बोली, अंडरस्को, बस करो, ऐसा मत करो, बहुत दर्द हो रहा है, क्या पागल हो चुके हो तुम? ये सुनकर आक्रोश ने उसके मुंह पर अपनी उंगली रखी और कहा, अंडरस्को, चुपचाप एंजॉय करो, ज्यादा बात मत करो, चुपचाप हमारा साथ दो, हमें काफी अच्छा लग रहा है, काफी दिनों बाद तुम्हारे करीब आए हैं। बोलते हुए आक्रोश फिर से शुरू हो गया और बेला ने आंखें बंद कर ली और गहरी गहरी सांसें लेने लगी। वह इंतजार करने लगी कि कब इसका मन भरेगा और कब उसे छोड़ेगा। पर आक्रोश ने उसे पूरे दो घंटे बाद छोड़ा और उसके बगल में लेट गया और बोला, अंडरस्को, काफी एंजॉय किया। बेला गुस्से के साथ उसे देखती और उसे धक्का देकर कहती, अंडरस्को, एंजॉय।
पागल हो चुके हो तुम। ये बस एक दर्द देना, टॉर्चर है। तुमने बस खुद को देखा, मुझे नहीं। मुझे काफ़ी दर्द हुआ। मुझे तुमसे बात भी नहीं करनी है। मैं जा रही हूँ। मेरे घर, मम्मी पापा मेरा इंतजार कर रहे होंगे। मुझे तुम्हारे साथ बिल्कुल भी नहीं रहना है। तुमसे बात नहीं करनी है। तुम बहुत बुरे हो, बहुत ज़्यादा बुरे हो। ये बोलते हुए वह उठने की कोशिश करने लगी पर उसकी कमर में काफ़ी दर्द हो रहा था। वह उठ नहीं पाए, वह चुपचाप लेटी रही। काफ़ी देर तक लेटे रहने के बाद उसे महसूस हुआ कि अब ज़्यादा देर तक लेटे रहना उसके लिए सही नहीं हो सकता है। कभी इसका मन बदल जाए और वह फिर से शुरू हो जाए। ये सोचकर वह जल्दी से बिस्तर से उठी और वॉशरूम की तरफ भागी। उसे ऐसा करता देखकर आक्रोश ने गुस्से से उसे देखा, क्योंकि उसका फिर से मूड बन रहा था और यह चली गई। पर उसके चेहरे पर एक अजीब मुस्कान आ गई और वह बोला, अंडरस्को, ठीक है, बाहर आओ, फिर से शुरू हो जाऊंगा। तुम्हें क्या लगता है तुम बच जाओगी? नहीं। ये बोलकर वह बैठ गया और इंतजार करने लगा उसके बाहर आने का। काफ़ी देर बाद वह बाहर आए, अपने कपड़े पहनकर और जल्दी से दरवाजे के पास जाकर गेट खोलने की कोशिश करने लगी, पर गेट खुला ही नहीं। आक्रोश ने पीछे से आकर उसे अपनी बाहों में भर लिया और कहा, अंडरस्को, क्या हुआ? गेट नहीं खुल रहा है। ये सुनकर वह गुस्से से बोली, अंडरस्को, छोड़ो मुझे, तुम पागल हो, तुमने क्या किया है? दरवाजा खोलो, मुझे जाना है घर, मुझे अब नहीं रहना तुम्हारे साथ। दरवाजे पर लात मारती हुई बोली। पर आक्रोश ने उसे उठाकर बिस्तर पर ले गया और कहा, अंडरस्को, अभी हमारा मन नहीं भरा, अभी हमें और चाहिए, बहुत बहुत ज़्यादा चाहिए। ये बोलते हुए आक्रोश टूट पड़ा उसके ऊपर और न जाने कितने ही घंटे तक वह उसके साथ सब कुछ करता रहा और बेला उसे टॉयलेट करने के अलावा कुछ भी नहीं कर सकती थी। अंडरस्को। दूसरी तरफ मेघांश अपने बच्चों को लेकर गोल्फ खेलने आया था। उसके सारे बच्चे काफ़ी ज़्यादा हैंडसम लग रहे थे। वह खुद भी काफ़ी हैंडसम लग रहा था। उन सब ने वाइट टी शर्ट और वाइट पैंट पहनी हुई थी और सर पर हैट पहना था। वो सब बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहे थे और राधिका ज्योति बेंच पर बैठी हुई थी। उसके हाथ में एक वाटर बोतल थी और उसने फिर उनके जैसे ही कपड़े पहने हुए थे। वह काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी। उसे देखकर मेघांश बार बार उसकी तरफ जाने लगता है, पर बच्चे उसे रोक रहे थे क्योंकि बच्चे चाहते थे कि पापा उनके साथ खेलें, पर पापा का ध्यान तो मम्मी पर ज़्यादा था। इधर छोटा वाला लड़का सफ़ेद गोल्फ बॉल को उठा लेता है और उसे उछाल कर कैच करने लगता है, जिसे देखकर मेघांश उसके हाथ से बॉल लेकर नीचे रखता है और उसे गोल्फ देते हुए कहता है, अंडरस्को, ऐसे करते हैं। इधर राधिका बैठे बैठे गहरी सोच में डूबी हुई थी कि उसे अभी तक उसके चारों बच्चों का नाम नहीं पता। मेघांश तो कुछ न कुछ नाम रखा होगा। ये सोचकर वह मेघांश के पास जाती है और कहती है, अंडरस्को, सुनिए, आपसे बात करना है थोड़ा।
ये सुनकर मेघांश खुश हो जाता है क्योंकि वह तो यही सुनना चाहता था। वह राधिका को अपने कंधे में उठा लेता है और गाड़ी के पास लेकर जाता है। सारे बच्चे गुस्से से उन्हें देखने लगते हैं। इधर, मेघांश उसे गाड़ी में बैठाता है और उसके बगल में बैठकर उसे अपनी बाहों में भर लेता है। राधिका उसे दूर हटाते हुए कहती है, अंडस्को, छोड़िए, जो बात कहना है, वह तो कहने दीजिए। ये सुनकर मेघांश अपनी ठंडी आवाज़ में पूछता है, अंडस्को, क्या बात है? राधिका अपने बच्चों को देखते हुए कहती है, अंडस्को, हमें हमारे बच्चों का नाम ही नहीं पता। आपने क्या नाम रखा है हमारे सारे बच्चों का, या फिर रखा ही नहीं? अगर नहीं रखा तो हम रखेंगे। ये सुनकर मेघांश राधिका को देखता है और कहता है, अंडस्को, हमने नाम रख लिया है पहले। सुनकर राधिका उसकी आंखों में देखती है और पूछती है, अंडस्को, क्या नाम रखा है आपने हमारे सारे बच्चों का? बोलिए। ये सुनकर मेघांश कहता है, अंडस्को, सेकंड वाले का नाम है निखिल, थर्ड वाले का नाम है विद्युत और फोर्थ वाले का नाम है कुणाल। मेरे छोटे बेटे का नाम है आरुष। उसकी बातें सुनकर राधिका हैरानी से कहती है, अंडस्को, क्या ये नाम आपने रखा है या किसी और ने? जरा बताए। ये सुनकर मेघांश उसके होठों को देखते हुए कहता है, अंडस्को, मम्मी ने रखा है, हमने नहीं रखा। ये सुनकर राधिका हंसते हुए कहती है, अंडस्को, आपसे उम्मीद भी नहीं है। आप कितने ज़्यादा बेकार हो, आप और नाम रखेंगे ये सोचने वाली बात है। छोड़िए, अब जाए, बस यही जानना था। अब हमने जान लिया ना, अब हम काफ़ी ज़्यादा खुश हैं कि हमें हमारे बच्चों का नाम पता चला। राधिका की बातें सुनकर मेघांश उसके गाल पर हाथ रखता है और उसके होठों को अपने होठों से चूमने के लिए आगे बढ़ता है। पर राधिका दूर हट जाती है और कहती है, अंडस्को, बच्चों के पास जाए, बच्चे इंतजार कर रहे हैं, चलिए छोड़िए। ये बोलकर राधिका उसे धक्का देकर बाहर आ जाती है। दरवाजा खोलकर मेघांश गुस्सा हो जाता है, पर वह क्या ही कर सकता है। वह भी बाहर आ जाता है। उसके बाद वह दोनों बच्चों के पास आ जाते हैं। बच्चे अकेले ही खेल रहे थे, उन्हें खेलने नहीं आता, इसलिए जैसे वह खेल पाए वैसे ही खेल रहे थे। बच्चों को कुछ समझ भी नहीं आ रहा था कि खेलना कैसे है। बच्चों को ऐसा करता देखकर राधिका उनके करीब आती है और उन सबको देखती है। बच्चे भी मुस्कुराते हैं और राधिका को गले लगा लेते हैं। उसके बाद वह सब खेलने लगते हैं। राधिका तो बिल्कुल ही नहीं खेल पा रही थी। बच्चे कुछ ही देर में सीख गए थे और रुद्रांश तो बहुत ज़्यादा अच्छे से खेल रहा था। वह पहली बार में ही सीख चुका था। आफ्टर ऑल, वह मेघांश को टक्कर दे रहा था। मेघांश को यह चीज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी लग रहा था कि उसका बेटा उसे टक्कर दे रहा है। दूसरी तरफ सारे बच्चे अब थक चुके थे। वो इतनी ज़्यादा थक चुके थे कि उन्हें नींद भी आ रही थी और भूख भी बहुत ज़्यादा लग चुकी थी। पर उन लोगों ने खाना नहीं लाया था यहाँ पर, इसलिए राधिका सारे बच्चों को गाड़ी में लेकर जाती है और उन्हें फीडिंग करवाने लगती है। अच्छी देर में बच्चे सो भी जाते हैं दूध पीने के बाद। राधिका एक एक करके सारे बच्चों को दूध पिलाती है और सारे बच्चे सो जाते हैं।
सारे बच्चों के सो जाने के बाद राधिका दो बच्चों को अच्छे से अपनी गोद में सुला लेती है और बाकी तीन को मेघांश के पास दे देती है। मेघांश भी उन्हें अच्छे से अपनी गोद में बिठाकर ड्राइविंग करने लगता है। बच्चे मेघांश की गर्माहट को महसूस करके और भी अच्छे से सो रहे थे, पर बाकी दोनों बच्चों को भी मेघांश चाहिए था क्योंकि राधिका ने साड़ी नहीं पहनी थी, इसलिए उन्हें ठंड लग रही थी। इसे देखकर राधिका मेघांश को बुलाती है और बच्चों को उसके पास दे देती है। मेघांश भी अच्छे से उन सबको अपने कोट के अंदर सुला लेता है और ड्राइविंग करने लगता है। इधर राधिका मेघांश को देख रही थी। वह सच में कितना बदल चुका है और पहले से काफी अच्छा हो चुका है, पर अभी भी वह श्योर नहीं है कि यह सच में बदल चुका है या फिर यह और भी ज्यादा बुरा हो चुका है। अगर यह और भी ज्यादा बुरा हो चुका है, यानी कि नाटक कर रहा है, प्यार का दिखावा कर रहा है, ये प्यार करता ही नहीं। ये सोचकर वह मेघांश की पीठ को देखने लगती है। वह पीछे वाली सीट पर बैठी थी। इधर मेघांश राधिका की आंखों को महसूस करके गाड़ी रोक देता है और राधिका को खींचकर सामने वाली सीट पर बैठा लेता है। राधिका हैरानी से उसे देखती है और मेघांश उसे संभाल कर अपने पास वाली सीट पर बिठाकर उसके सीने पर हाथ रखता है और धीरे धीरे मसलने लगता है। राधिका हैरान हो जाती है और कहती है, अंडरस्को छोड़ो। पर मेघांश कहाँ मानने वाला था। तो राधिका घबराते हुए कहती है, अंडरस्को प्लीज, बच्चे हैं यहाँ पर, ऐसा मत करो यहाँ पर। अंडरस्को दूसरी तरफ आक्रोश अपनी बाहों में सोती बेला को देख रहा था जो कि सो चुकी थी और काफी प्यारी और मासूम लग रही थी। क्या होने वाला है इसके बाद? राधिका जो सोच रही है वह सच है। मेघांश बस दिखावा कर रहा है प्यार का। क्या मेघांश सच में प्यार करता है राधिका से? क्या मेघांश को अपने बच्चों से भी कोई लगाव नहीं है? और कब मेघांश को सारी सच्चाई पता चलने वाली है? जानने के लिए पढ़ते रहिए। राधिका चुपचाप अपने बच्चों को देख रही थी और मेघांश अभी भी वही कर रहा था। राधिका इरिटेट होकर कहती है, अंडरस्को अब बस कीजिए, क्या आप पागल हो चुके हैं? ये सब आप क्या कर रहे हो? अच्छा नहीं लग रहा है। बच्चे हैं ना, बच्चे क्या सोचेंगे, क्या समझेंगे? आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। उसकी बातें सुनकर मेघांश ठंडी आवाज में कहता है, अंडरस्को बच्चे कुछ नहीं सोचेंगे। ये बोलकर वो उसे अपनी और भी करीब खींचता है और उसके कपड़ों में से कमर में हाथ डालता है। राधिका गुस्से से उसे देखती है। कुछ देर बाद वो लोग घर पहुंच गए। घर पहुंचकर मेघांश अपने सारे बच्चों को लेकर कमरे में चला गया और उन्हें बिस्तर पर सुला दिया। इधर राधिका भी कमरे में आकर वॉशरूम चली गई नहाने के लिए। थोड़ी देर बाद वो नहाकर फ्रेश होकर बाहर आई। उसने खूबसूरत सी पिंक और गोल्डन कॉम्बिनेशन कुर्ती पहनी थी, जिसमें वो काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी। वो आईने के सामने गई और अपने माथे पर बिंदी लगाई। फिर वो अपने पीठ की डोरी बांधने की कोशिश करने लगी, पर वो बांध ही नहीं पाई। वो गहरी सांस लेकर ऐसे ही छोड़ देती है और अपने बालों को सामने करके सुखाने लगती है। तभी पीछे से मेघांश आकर उसकी पीठ को धीरे धीरे सहलाने लगा और उसकी पीठ की डोरी को अपने दांत और हाथ से बांध दिया।
इससे राधिका थोड़ी सिहर गई और पीछे मुड़कर उसे देखती है। उसे धक्का देते हुए कहती है, अंडरस्को, छोड़िए। कुछ देर बाद वो घर पहुँच गए थे। घर पहुंचकर राधिका अपने छोटे वाले बेटे को अपनी गोद में उठा लेती है और उसके पीठ में थपकी देते हुए आगे बढ़ जाती है। मेघांश अपनी बाकी चार बच्चों को लेकर अंदर आ गया। वो सब उठ चुके थे और झूल रहे थे मेघांश के कंधे पर। उन सबको देखकर ही पता चला कि वो कितना एंजॉय कर रहे थे, बस रुद्रांश को छोड़कर। वो चुपचाप मेघांश की गोद में था। मेघांश उसे संभाल कर पकड़े हुए अंदर लाया और उसके बाद उन सबको सोफे पर फेंक दिया। वो सब उछल पड़े और फिर वो तीनों भागते हुए आकर फिर से उसकी गोद में उठने की कोशिश करने लगे। वो लोग फिर से चाहते थे कि मेघांश फिर से उन्हें ऐसे ही फेंके। उन्हें काफी मजा आ रहा था, जिसे देखकर मेघांश अपनी आंखों को छोटी छोटी करके कहता है, अंडरस्को, यह क्या हो रहा है? सेकंड नंबर वाला भागते हुए जाकर मेघांश की टांगों को पकड़कर कहता है, अंडरस्को, पापा पापा, उछालो उछालो। मेघांश फिर से उठकर फिर से सोफे पर फेंकता है। वो उछल पड़ता है और थर्ड वाला भी आकर ऐसा ही कहता है। अब मेघांश गुस्से के साथ चारों को अपने गोद में उठा लेता है और कमरे में ले जाकर बिस्तर पर फेंकता है और कहता है, अंडरस्को, अब चुपचाप नहाना है, गंदे हो चुके हो। ये सुनकर सारे बच्चे अपने कपड़े उतारते हुए कहते हैं, अंडरस्को, हाँ हाँ, हमें नहाना है, हमें गार्डन में ले चलो। उन्हें फाउंटेन में नहाना था। मेघांश को पता है कि उन्हें फाउंटेन में नहाना कितना ज़्यादा पसंद है। मेघांश गहरी सांस लेता है और उनके कपड़े उतारने लगता है। उन्होंने अपनी शर्ट उतार दी थी और पैंट उतारने वाले थे कि राधिका आती है। तब सब मेघांश को दूर हटा देते हैं और जल्दी जल्दी खुद को ढकने की कोशिश करते हैं। इसे देखकर राधिका हंसते हुए कहती है, अंडरस्को, इतना ज़्यादा शर्माने की ज़रूरत नहीं है, मम्मी हूँ तुम्हारी। अपने बच्चों की यह हरकत देखकर मेघांश की भौहें तन जाती हैं। वो गुस्से से कहता है, अंडरस्को, ये सब क्या है? तुम लोगों को ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है, दिन ब दिन बदतमीज होते जा रहे हो। ये सुनकर सारे बच्चे मुस्कुराते हुए उसे देखने लगते हैं और राधिका के पास बाहर जाते हैं। राधिका भी उन सबको अपनी गोद में उठाकर नहीं ले पाती, लेकिन सबके सर पर हाथ फेरती है और सबको चूमती है। उसके बाद बच्चों को लेकर गार्डन में चली जाती है। मेघांश भी उसके पीछे पीछे आ जाता है और सारे बच्चे नहाने लगते हैं। लेकिन बड़ा वाला बेटा चुपचाप बैठा था, जिसे देखकर राधिका उसे लेकर अंदर चली जाती है। वो अच्छे से उसे नहलाकर दूध पिलाकर सुला देती है। वो बहुत ज़्यादा शांत था, इतना शांत कि मेघांश को भी यह खटकने लगा कि उसका बेटा ऐसा क्यों बनता जा रहा है। जब बच्चे नहाकर थक गए, मेघांश उन्हें उठाकर कमरे में लाया और अच्छे से साफ करके जबरदस्ती फीडर से दूध पिलाकर सुला दिया। उन लोगों को राधिका के करीब जाना था, वो ऐसे दूध नहीं पीना चाहते थे, पर मेघांश ने राधिका के गैरमौजूदगी का फायदा उठाकर जबरदस्ती फीडर से दूध पिलाकर सुला दिया।
कुछ देर बाद राधिका अंदर आए और बच्चों को सोया हुआ देखकर हैरान हो गई। उसने कहा, अंडस्को, ये लोग सो क्यों गए? इन्हें भूख लगी है, फीडिंग करवाना था, दर्द हो रहा है और ये सो गए। ये सुनकर मेघांश उसके करीब आता है और उसे अपनी बाहों में उठाकर दूसरे कमरे में ले जाता है और कहता है, अंडस्को, कोई बात नहीं, हम हल्का करते हैं, भारीपन दूर करते हैं। ये बोलकर उसने उसके कपड़े एकदम से फाड़ दिए और उसके सीने को मसलते हुए वहां पर चूमने लगा। राधिका कहती है, अंडस्को, आप सच में बहुत ही ज़्यादा बदतमीज हो चुके हो, छोड़िए हमें। लेकिन मेघांश कहाँ मानने वाला था, वो नहीं माना और पूरी तरीके से उसके ऊपर चढ़ा रहा और उसके साथ सब कुछ किया। काफ़ी देर तक जब वो चेहरा उठाकर राधिका को देखता है, राधिका पूरी तरीके से लाल हो चुकी थी। वो राधिका के गाल पर हाथ रखकर पूछता है, अंडस्को, अब हल्का लग रहा है? राधिका गुस्से से कहती है, अंडस्को, आप बहुत ही बुरे हो, बदतमीज हो, छोड़ो मुझे। तो क्या होने वाला है इसके बाद, जानने के लिए पढ़ते रहिए। रात का वक्त, मेघांश का कमरा। इस वक्त राधिका बिस्तर पर लेटी हुई थी और मेघांश उसके बगल में आधा लेटा हुआ था, अपने हाथ के बल। वह अपनी दो उंगलियों से उसके पेट को छू रहा था। इससे राधिका गहरी गहरी सांस ले रही थी। न जाने क्यों उसे यह काफी अच्छा लग रहा था। कभी कभी वह कुछ कह रही थी। उसे ऐसा करता देखकर मेघांश मुस्कुराता है और कहता है, अंडस्को, प्यार का सुरूर चढ़ रहा है आप पर, कर दो पार आप। ये सुनकर राधिका शर्मा जाती है और कहती है, अंडस्को, आप कब से ऐसी बात करने लगे हो? आप भी ना, छोड़िए मुझे अभी, पागल इंसान कहीं के, जब देखो तब बस एक ही चीज, एक ही चीज चाहिए। अचानक मेघांश उसके ऊपर आ जाता है और उसके होठों को देखते हुए कहता है, अंडस्को, बदला है। हमने फैसला किया है कि हम आपसे इस तरीके से बदला लेंगे। हर रात आपको परेशान करेंगे, आपको सोने नहीं देंगे, आपकी रात की नींद छीन लेंगे, वह भी प्यार से, और बच्चों को भी आपसे दूर ही रखेंगे, जैसे आज किया। बोलते हुए मेघांश मुस्कुराता है और राधिका शर्मा जाती है और वह कहती है, अंडस्को, बड़ा अजीब तरीका है बदला लेने का आपका। अगर आप तीन साल पहले ऐसा करते तो हम कभी छोड़कर जाते ही नहीं आपको। आप बहुत ही बुरे हो, आपकी वजह से हमारे साथ ऐसा हुआ, हमें कितना सफ़र करना पड़ा आप सोच भी नहीं सकते। उस वक्त हमें कितनी ज़्यादा तकलीफ हुई। ये सुनकर मेघांश उसके होठों पर उंगली रखता है और कहता है, अंडस्को, आपकी गलती थी। अगर उस वक्त आप होती शायद ही हम आपको मार पाते। हम आपको चाहकर भी मार नहीं सकते हैं, हम पागल हैं, आपको नहीं मारते, हमें खुद पर यकीन है। ये सुनकर राधिका हैरान हो जाती है और कहती है, अंडस्को, आप इतना प्यार करते हो हमसे, मेघांश उसकी आंखों में देखते हुए कहता है, अंडस्को, बहुत ज़्यादा। हमारा प्यार समुद्र से भी ज़्यादा गहरा है। जैसे समुद्र का कोई अंत नहीं है, हमारे प्यार का भी कोई अंत नहीं है। हम आपको बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, इतना कि आप सोच भी नहीं सकती। ये सुनकर राधिका की आंखें नम हो जाती हैं। वह मेघांश के गाल पर हाथ रखकर उसके चेहरे को देखती है और फिर उसे गले लगाकर उसकी पीठ पर अपने सिर को रखती है और गहरी गहरी सांस लेने लगती है। इस मौके का फायदा उठाकर मेघांश नीचे से उसकी साड़ी को ऊपर कर देता है। राधिका चौंक जाती है और उसे देखने लगती है। अगले ही पल में वह पूरी तरीके से उसकी साड़ी को खींचकर निकाल देता है और अपनी शर्ट के बटन खोलने लगता है। राधिका उसके नीचे लेटी हुई उसे देख रही थी। मेघांश अपना शर्ट उतार कर साइड में फेंकता है। वह कितना ज़्यादा हैंडसम था, कितना ज़्यादा आकर्षक था। हर किसी लड़की को ऐसा ही हस्बैंड चाहिए, दुनिया का सबसे खूबसूरत और हैंडसम आदमी। उसका मस्कुलर बॉडी, ब्रॉड चेस्ट और उसके सीने पर बना वह बाज का टैटू उसे और भी ज़्यादा आकर्षक लुक दे रहा था। राधिका उसके सीने पर हाथ रखकर उसके टैटू को छूते हुए कहती है, अंडस्को, यह आपने कब बनाया? उसे खुद के टैटू पर इतना ज़्यादा इंटरेस्ट देखकर मेघांश उसके फोटो के पास अपने होंठ लाकर कहता है, अंडस्को, जब हम कॉलेज में थे तब। राधिका कहती है, अंडस्को, आप कॉलेज में थे मतलब आप भी कभी बच्चे थे, लगता तो नहीं। मेघांश गुस्से से उसे देखता है और कहता है, अंडस्को, सभी बच्चे होते हैं। आप भी कभी छोटी थी, वैसे ही हम भी छोटे थे कभी। ये सुनकर राधिका और भी ज़्यादा हैरान हो जाती है और हैरानी से कहती है, अंडस्को, मुझे लगता था कि आप ऐसे ही हो, आप कभी बच्चे थे ही नहीं। मेघांश उसकी बातें सुनकर उसे ऐसे देखता है जैसे किसी पागल को देख रहा हो। उसकी ऐसी नज़रें देखकर राधिका मुस्कुराती है और कहती है, अंडस्को, ऐसे मत देखिए हमें। हम सच कह रहे हैं, जो हमें लगता है। हमें ऐसा ही लगता है कि आप कभी बच्चे थे ही नहीं। ये बोलकर वह मुस्कुराने लगती है। मेघांश उसकी नाक के साथ अपनी नाक रगड़ता है। इससे दोनों की ही नाक लाल हो जाती है और राधिका उसके होंठ को चूम लेती है। मेघांश उसे किस बैक करता है। उसके बाद राधिका धीरे से उठकर बैठती है और कहती है, अंडस्को, हम एक बार बच्चों को देखकर आते हैं, उसके बाद हम कंटिन्यू कर सकते हैं। ये बोलकर वह मुस्कुराते हुए पास से एक चादर उठाकर अपने बदन पर लपेट लेती है और दरवाज़ा खोलकर बाहर जाती है। बड़े से किंग साइज बेड को देखती है, जहां पर उसके पांच बच्चे सो रहे थे। बहुत ही अजीबो गरीब पोजीशन में किसी के चेहरे पर किसी का पैर था, किसी के पैरों पर उसका सिर था, कोई आधा नीचे लटक रहा था, कोई तकिए को पकड़ के तकिए के ऊपर सो रहा था और सबके ही मुंह में एक ही नाम था, अंडस्को, मम्मी, मम्मी। राधिका को अपने बच्चों पर काफ़ी प्यार आता है। वह जल्दी से अपने बच्चों के पास जाकर उन्हें ठीक से सुलाती है। उसके बाद प्यार से उनके सिर को चूमती है और कहती है, अंडस्को, मम्मी यहाँ पर है। मम्मी कहीं नहीं गई, आप बिल्कुल फिक्र मत करो, मम्मी आपको छोड़कर नहीं जाएगी। मम्मी ने वादा किया था, मम्मी लौट कर आएगी और मम्मी लौट कर आ चुकी है।
ये बोलते हुए वह अपने बच्चों के सिर को चूमती है और उसके बाद लाइट ऑफ करके डिम लाइट ऑन कर देती है। फिर दूसरे कमरे में आ जाती है और अंदर से दरवाज़ा बंद कर देती है। मेघांश बिस्तर पर लेटा हुआ था, अपने हाथों को सिर के पीछे करके। उसने बस अपना ब्लैक ट्राउज़र पहना था। वह कितना ज़्यादा हैंडसम लग रहा था। राधिका जैसे कंट्रोल नहीं हो पा रही थी। उसे अपने पति की ज़रूरत थी। वह धीरे धीरे कदमों से मेघांश के करीब जाती है और उसके बगल में बैठ जाती है और कहती है, अंडस्को, आप सोए नहीं अभी तक। ये सुनकर मेघांश उसे अपनी ओर खींच लेता है और कहता है, अंडस्को, हमारी नींद तो बाहर चली गई थी। हम कैसे सोते? हमारी नींद वापस आ जाएगी, हम सो जाएँगे। मेघांश की बातें सुनकर राधिका आंखें बंद कर लेती है और गहरी गहरी सांस लेने लगती है। उसे इतना ज़्यादा डरता देखकर मेघांश उसके होंठों को छूते हुए कहता है, अंडस्को, आप डर क्यों रही हो? ये हमने काफ़ी बार किया है। आपको पहली बार जितना दर्द तो नहीं होने वाला है, आप इतना क्यों डर रहे हो? राधिका शर्मा जाती है उसकी यह बातें सुनकर। उसे शर्माता देखकर मेघांश एकदम से उसे नीचे कर देता है और खुद उसके ऊपर आ जाता है। फिर राधिका के सीने को चूमने लगता है। काफ़ी देर तक चूमने के बाद वह नीचे आकर उसके पेट को चूमने लगता है। वह उसके पूरे बदन को चूम रहा था। ये सब महसूस करते हुए राधिका और भी ज़्यादा एक्साइटेड हो रही थी। वो दोनों ही अब बैठ चुके थे। अब जैसे राधिका पूरी तरीके से मेघांश को चाहती थी, वह समझ रहा था उसकी यह हालत। ये समझकर मेघांश जानबूझकर उसे और तड़पाने के लिए उसके सारे कपड़े उतार कर साइड में फेंकता है और नीचे झुककर उसके पैरों को चूमने लगता है। पूरी तरीके से वह उसकी जांघ से लेकर कमर तक चूम रहा था। अब राधिका और रोक नहीं पा रही थी। वह मेघांश के कंधे पर हाथ रखकर उसे देखती है। मेघांश उसका ग्रीन सिग्नल समझ जाता है, पर वह कुछ नहीं करता। वह चुपचाप अपना काम करता रहता है। राधिका को गुस्सा आता है और कहती है, अंडस्को, आप कुछ करना है या नहीं? ये सुनकर मेघांश मुस्कुराते हुए कहता है, अंडस्को, हम कुछ कर ही तो रहे हैं। इससे ज़्यादा और कुछ करना है तो आप खुद ही कर लीजिए। हम क्या ही करें? राधिका को इतना गुस्सा आता है कि वह कहती है, अंडस्को, छोड़िए हमें। हमें कुछ करना ही नहीं है। ये बोलकर वह गुस्से से मेघांश को अपने ऊपर से हटाने की कोशिश करती है, पर वह हटता ही नहीं। वह और भी ज़्यादा जाकर लेता है उसे अपनी बाहों में और उसके बाद उसके सीने को चूमने लगता है। राधिका गुस्से से कहती है, अंडस्को, छोड़िए हमें। मेघांश मुस्कुराते हुए और भी ज़्यादा उसे टच करने लगता है। राधिका महसूस कर पा रही थी वह काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है। वह उसकी हार्डनेस फील कर पा रही है। पर यह पागल इंसान चाहता है कि वह सब कुछ करे, वह ऐसा कैसे कर सकती है?
वह ऐसा नहीं करेगी। ये सोचकर राधिका गुस्से से मुंह फुला लेती है। उसे ऐसा करता हुआ देखकर मेघांश उसके खूबसूरत हाथ को पकड़ के उसकी उंगलियों के साथ खेलते हुए कहता है, अंडस्को, इतना ज़्यादा गुस्सा क्यों आ रहा है आपको हम पर? जरा हमें बताए गुस्से का कारण। मेघांश की बातें सुनकर राधिका गुस्से से कहती है, अंडस्को, वह आप खुद से पूछिए और आप अभी तक क्या कर रहे हो? अगर आपको कुछ करना ही नहीं है तो सोने दीजिए, हमें परेशान करना बंद करिए। ये सुनकर घास एक झटके में उसे अपने ऊपर कर लेता है और उसके बाद उसकी खूबसूरत थाइज पर हाथ रखता है और कहता है, underscore, I know what you want, it's your turn now. Radhika Sharma जाती है और कहती है, अंडस्को, नहीं हमें ऐसा कुछ नहीं करना है। शुरुआत आपने किया था, खत्म भी आप करेंगे। हमें कुछ नहीं करना, हमसे नहीं होने वाला है। ये बोलकर वह शर्मा जाती है। उसकी बातें सुनकर मेघांश उसकी आंखों को देखता है और अपनी गहरी आवाज में कहता है, अंडस्को, नहीं आपको ही करना है। ये सुनकर राधिका एक गहरी सांस लेती है और उसे देखती है और फिर से शर्मा जाती है। अब मेघांश समझ जाता है कि यह लड़की शर्म से पानी पानी हो जाएगी, पर कुछ नहीं करेगी, इसलिए मेघांश उसके अंदर एंटर करता है। राधिका के मुंह से एक जोरदार चीख निकल जाता है। राधिका अपने मुंह पर हाथ रख लेती है और उसके बाद वह दोनों एक दूसरे को प्यार करने लगते हैं। काफ़ी देर तक एक दूसरे से प्यार करने के बाद मेघांश उसे अपने नीचे कर लेता है और खुद ही सब कुछ करने लगता है। अब राधिका को अच्छा फील होता है और वह मेघांश की पीठ पर अपने नाखूनों से खरोचने लगती है और मेघांश अपनी आंखों को छोटी करके उसे देखता है, जिससे राधिका शर्मा जाती है। उन दोनों ने एक दूसरे को प्यार करना शुरू किया ही था कि उन दोनों के कानों में बच्चों के रोने की आवाज़ आता है। ये सुनकर मेघांश गुस्से से गहरी सांस लेता है और राधिका को देखता है। राधिका घबरा गई थी, वह उठने की कोशिश कर रही थी। वह दोनों अभी भी एक दूसरे से कनेक्ट है और मेघांश नहीं चाहता है कि राधिका भी जाए। उसने तो शुरू ही किया था, तो बहुत ज़्यादा चाहिए होता है और ये लड़की अभी चली जाएगी। ये सोचकर उसे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है। राधिका बच्चों के लिए छटपटा रही थी, उसे बच्चों के पास जाना था, पर मेघांश उसके ऊपर से हट ही नहीं रहा था और वह हिल तक नहीं पा रही थी ऐसे। इसलिए वह रुवासी आवाज में कहती है, अंडस्को, प्लीज जाने दीजिए ना, बच्चे रो रहे हैं, क्या आप अपने बच्चों से प्यार नहीं करते हो? जाने दो ना हमें। ये सुनकर मेघांश एक गहरी सांस लेता है और उसके ऊपर से हटकर बिस्तर पर बैठ जाता है और राधिका उसे देखती है और शर्मा जाती है और जल्दी से अपने कपड़े को ठीक करती है और पहनकर जल्दी से दरवाज़ा खोलकर बाहर आ जाती है और देखती है उसके चारों बच्चे रो रहे थे और उसका बड़ा बेटा जो कि देख रहा था बैठे बैठे।
वह चारों क्यों रो रहे थे? वह तो उसे भी पता नहीं था। इधर राधिका जल्दी से उनके करीब आकर उन्हें गले लगा लेती है और कहती है, अंडस्को, क्या हुआ मेरे प्यारे बच्चों? आप सब क्यों रो रहे हो? मम्मी तो यहीं पर है, आपको डरने की क्या ज़रूरत है? राधिका की बातें सुनकर सारे बच्चे उसे गले लगा लेते हैं और कहते हैं, अंडस्को, मम्मी वह इसने टॉयलेट कर दिया मेरे ऊपर और इसलिए उसे मारा और उसने इसे मारा। ये सुनकर राधिका को समझ नहीं आ रहा है कि वह कैसे बच्चों को संभाले। वह अपने चारों बच्चों को गले लगा लेती है और डायपर चेंज करती है अपने छोटे वाले बेटे का, जिसने सारा कारनामा शुरू किया था। और उसके बाद वह सबका डायपर चेक करती है, बाकी सबने ऐसा कुछ नहीं किया था। छोटे वाले ने ही ऐसा किया था, वह अभी भी रो रहा है। राधिका अच्छे से उसे अपने गोद में सुलाकर उसे दूध पिलाने लगती है और तब जाकर वह शांत होता है। कुछ देर बाद छोटा वाला बेटा चुप हो जाता हूँ और सो जाता है। राधिका उसे ध्यान से सुला देती है और बाकी बच्चों को भी ध्यान से सुला देती है और जाने लगती है। पर तभी बड़ा वाला उसका हाथ पकड़ लेता है, क्योंकि वह नहीं चाहता है कि मम्मी उसे छोड़कर जाए। उसे मम्मी के साथ सोना था। राधिका समझ जाती है और उसके साथ लेट जाती है और उसके पीठ पर थपकी देने लगती है और वह भी उसके सीने पर सर रखकर सो जाता है। दूसरी तरफ मेघांश कब से इंतजार कर रहा है। उसने सोच लिया था राधिका जब भी आएगी वह उसे डाइवोर्स देगा और शुरू हो जाएगा। तो राधिका तो आए ही नहीं, काफी देर हो चुके थे। वह खुद ही उठकर बाहर आता है और देखता है तो राधिका सो चुकी थी अपने बच्चों के साथ। वह कितनी ज्यादा प्यारी लग रही थी सोते हुए और उसके बच्चे भी काफी ज्यादा प्यारी लग रहे थे। वह सबके पास जाता है और अपने पांच बच्चे के सर को चूमता है और राधिका को अपनी बाहों में उठा लेता है और कमरे में आ जाता है। कमरे में आकर वह राधिका को लेकर वॉशरूम चला जाता है और राधिका को बाथटब में फेंक देता है और खुद उसके ऊपर आ जाता है। राधिका देखने लगती है और खुद को पानी में महसूस करती है और उसे देखकर उसे दूर हटाते हुए कहती है, अंडस्को, अरे पानी में कब आए हम? उसने ऐसा कहा था कि मेघांश उसकी कमर को पकड़ के उसमें सा जाता है और राधिका अपनी आंखें बंद कर लेती है और गहरी गहरी सांस लेने लगती है। और मेघांश उसके कान में सरगोशी करके कहता है, अंडस्को, हमें अभी बहुत ज़्यादा चाहिए, बदला लेना है। ये सुनकर राधिका कुछ सोचकर कहती है, अंडस्को, कैसे आपने बच्चों को आपके परिवार से मिलाया? क्या वह लोग बच्चों के साथ कुछ गलत तो नहीं करते हैं ना? बताइए। ये सुनकर मेघांश अपनी एक आईब्रो उचका कर कहता है, अंडस्को, यह आपको क्यों जानना है? आप ये सवाल इस वक्त कैसे पूछ सकती हैं? आपको तो प्यार भरी बातें करना चाहिए, जैसे कि फक मी बैडली ऐसी बात करना चाहिए। राधिका शर्मा जाती है और कहती है, अंडस्को, आप भी ना कैसी कैसी बात करते हो। तो क्या होने वाला है इसके बाद? सच में मेघांश के परिवार में घास के बच्चों से प्यार करता है? क्या वह भी साजिश कर रहे हैं मेघांश और उसके बच्चों को करने का? और कब बताएंगे सारी सच्चाई में घास की मम्मी पापा मेघांश को? और क्या होगा जब राधिका को पता चलेगा मेघांश किस बात का बदला लेना चाहता है उसे?
जानने के लिए पढ़ते रहिए।
और मेरे प्यारे लिसनर, मैंने एक न्यू नॉवल स्टार्ट किया है जिसका नाम है Dil ka nata Dil hi jaane। बहुत ही रोमांटिक, बहुत अच्छी, बहुत ज़्यादा अच्छी नॉवल है। आप सब जाकर रीड करना। नॉवल का लिंक मैंने फर्स्ट कमेंट पर पिन कर दिया है। और मेरे बाकी के नॉवेल्स जिन सब रीडर्स ने पढ़ा है उन्हें पता होगा मेरी नॉवल कितनी रोमांटिक होती है, तो जाकर पढ़ लेना सब के सब नॉवल और कमेंट करके बताना कैसा लगा। और अगर नॉवल का लिंक्स यहाँ से नहीं मिल रहा है तो मेरे WhatsApp channel को ज्वाइन कर लो, वहाँ पर मैं नॉवेल्स का और ऑडियो बुक्स का लिंक देती हूँ ताकि आप सब जान पाए कि मैं कब ऑडियो बुक और नॉवल अपलोड कर रही हूँ। ये आप सबके लिए भी अच्छा होगा और मेरे लिए भी, तो जाकर पढ़ लो।